Hello students, I welcome you all to the Rezang La education. और आज की जो हमारी क्लास होने वाली है वो होने वाली है chemical kinetics पर, ठीक है। क्लास ट्वेल्थ का जो है ये हमारा टॉपिक है और यहाँ पर हम सारे जो concepts हैं ना हमारे chemical kinetics से रिलेटेड उसको एक One Shot video में कवर करने वाले हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर ना सारे के सारे concepts होंगे, उन सभी concepts से रिलेटेड हम नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी लास्ट में प्रैक्टिस करेंगे, जिससे कि हमारे के सारे के सारे जो concepts हैं ना वो हो जाएंगे एकदम से क्लियर, ठीक है। अब यहाँ पर जब हम इस यूनिट की बात करते हैं तो ये जो यूनिट है हमारी जो नीट के पर्सपेक्टिव से तो इम्पोर्टेंट है ही, पर साथ के साथ ये हमारे बोर्ड्स के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी उतना ही इक्वली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर है और यहाँ पे एग्जाम में सेवन टू एट नंबर वहां पर भी ये कैरी कर रहा होता है, राइट। तो सारे concepts को समझ के चलना है, क्योंकि जब बेस हमारा अच्छा होगा ना तभी तो हम हायर टू हायर लेवल के क्वेश्चंस कर पाएंगे। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं हमारी chemical kinetics का One Shot revision, ठीक है। यूनिट हमारी कौन सी है? Chemical kinetics। छोटी यूनिट है, बहुत ज्यादा लेंथी यूनिट नहीं है, लिमिटेड नंबर ऑफ concepts है जो हमें याद रखने हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे बच्चों chemical kinetics होता क्या है। तो जब हम chemical kinetics की बात करते हैं तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जो chemical kinetics है ना वो हमें बताता है, ये जो हमारी स्पीड ऑफ रिएक्शन के बारे में जानकारी हमें मिलती है इस यूनिट के अकॉर्डिंग जो है हमें रिएक्शंस किस स्पीड से हो रही है, फास्ट हो रही है, स्लो हो रही है, क्या उस रिएक्शन का काइनेटिक्स है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है, ठीक है। तो chemical kinetics जो है वो किससे डील करती है? स्पीड ऑफ द रिएक्शन, या फिर मैं इसको क्या लिख सकती हूँ बच्चों, रेट ऑफ द रिएक्शन के बारे में हम यहाँ पर डील करने वाले हैं इस चैप्टर में, ठीक है। अब जब हम रेट ऑफ रिएक्शन या स्पीड ऑफ रिएक्शन की बात करते हैं तो हमारी जो रिएक्शंस होती हैं, जो रिएक्शंस हम पढ़ते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हो सकती है बच्चों। कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जो हमारी वेरी फास्ट रिएक्शन होती है, कुछ रिएक्शन स्लो रिएक्शंस होती है, और कुछ रिएक्शंस जो होती हैं वो हमारी कैसी होती हैं, वेरी स्लो रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। अब फास्ट रिएक्शंस कौन सी होती हैं? जनरली हमने सुना होगा, पढ़ा होगा कि जो भी हमारी आयोनिक रिएक्शंस होती हैं ना वो वेरी फास्ट रिएक्शंस होती हैं। मतलब दो आयोनिक कंपाउंड्स को तुमने मिक्स किया और फटाफट से जो है प्रोडक्ट मिल जाता है with in the second, second के भी फ्रैक्शन में हमें कुछ, अ, से भी कम टाइम लगता है। तो जो हमारी रिएक्शंस होती हैं, कुछ ऐसी रिएक्शंस होती हैं जो कि वेरी फास्ट रिएक्शंस होती हैं। इनके एग्जाम्पल्स हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, आयोनिक रिएक्शंस के जो एग्जाम्पल्स हैं वो यहाँ पर हमारे आते हैं, ठीक है। आयोनिक रिएक्शंस जो होती हैं वो नेचर में कैसी होती हैं, वेरी फास्ट, ठीक है।
अब आयोनिक रिएक्शंस कौन सी होती हैं जहां पर आयोनिक कंपाउंड्स इन्वॉल्व हों, लाइक मैंने लिख दिया NaCl और इसकी रिएक्शन मैंने किसके साथ करा दी, AgNO3 के साथ करा दी, ठीक है। अब इनकी जब मैंने रिएक्शन करवाई तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बच्चों, Na और NO3 जुड़ जाएगा। तो यहाँ पर क्या इन्वॉल्व है इस रिएक्शन के दौरान, यहाँ पर इन्वॉल्व है बच्चों आयंस, आयंस इन्वॉल्व हैं। NaCl जो है वो कौन से आयंस में डिसोशिएट होता है, Na पॉजिटिव Cl नेगेटिव में। जो AgNO3 है वो कौन सा आयंस में डिसोशिएट होगा, Ag पॉजिटिव एंड NO3 नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर जो आयोनिक रिएक्शंस होती हैं उनका जो नेचर होता है, उनकी जो स्पीड होती है वो काफी क्या होती है, फास्ट, वो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कुछ हमारी रिएक्शंस होती हैं जो कि वेरी स्लो रिएक्शंस होती हैं। कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जो बहुत धीरे धीरे धीरे, मतलब कि उनको कंप्लीट होने में महीनों लग जाते हैं, सालों लग जाते हैं। तो इस तरीके की जो रिएक्शंस होती हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको हम बोलते हैं क्या, very slow reaction. For example simple reaction हमने देखी है हमारे आसपास, कौन सी, rusting of iron. Rusting of iron जो है ना बच्चों वो हमारा एक केमिकल प्रोसेस है और ये जो केमिकल प्रोसेस है ना इसमें भी हम क्या ऑब्जर्व करते हैं कि कई महीने में, ऐसा नहीं है कि तुम कोई कल आज आयरन का कोई सामान लेके आए और कल दे, देखा सुबह उठ के तो उसमें रस्ट लग गया था, तो ये तो कोई पॉसिबिलिटी नहीं होती ना। ऐसा होता है कई महीने में जाके वो आयरन जो है वो उस पर रस्ट लग के वो पूरा खराब हो रहा होता है, ठीक है। तो this is very slow process. अब हम बात करते हैं जो हमारा थर्ड प्रोसेस है जो कि कौन से होते हैं, मॉडरेट मॉडरेट स्पीड की रिएक्शंस जो होती हैं, जो मतलब ना तो बहुत कम टाइम में हो जाती हैं ना बहुत ज्यादा टाइम में कंप्लीट होती हैं। ऐसी रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, मॉडरेट स्पीड वाली रिएक्शंस होती हैं ये हमारी, जो कि कैसी होती हैं, जो कि कुछ घंटों में या कुछ मिनटों में खत्म हो जाएं, ऐसी रिएक्शंस हमारी क्या होती हैं, मॉडरेट रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। अब ये जो मॉडरेट रिएक्शंस हैं, ये हमारी जो भी मॉडरेट रिएक्शंस होती हैं ना, इनकी स्पीड के बारे में हमें पढ़ना है। जैसे कि मैंने सिंपली एक रिएक्शन लिख दी, क्या, N2 प्लस में H2, दोनों नाइट्रोजन और हाइड्रोजन मिलके क्या बनाते हैं बच्चों, अमोनिया बनाते हैं, अमोनिया का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पे क्या है, ये हमारी एक मॉडरेट स्पीड वाली रिएक्शन है, मॉडरेट काइनेटिक्स इसका होगा, मतलब वो बहुत ज्यादा जल्दी या बहुत ज्यादा कम टाइम पे नहीं होती है। तो हाँ, इस रिएक्शन के काइनेटिक्स के बारे में हम कुछ बात कर सकते हैं, है ना। तो जो भी रिएक्शन जो हमारी ना तो आयोनिक होती, मतलब बहुत स्लो होती, ना ही बहुत फास्ट होती, तो ऐसी रिएक्शंस के बारे में पढ़ना पॉसिबल होता है, उनकी स्पीड के बारे में पढ़ना पॉसिबल होता है हमारा। तो chemical kinetics में बच्चों हमें वही पढ़ना होता है, वही रिएक्शंस के बारे में पढ़ना होता है जो ना तो बहुत फास्ट होती है और ना तो बहुत ही स्लो होती है, ठीक है। जो एक प्रॉपर टाइम लेके, लिमिटेड टाइम लेके उसमें कंप्लीट होती है, स्टार्ट होती है, ठीक है। तो ये हमारे Chemical Kinetics का मेन हमारा मोटिव यहाँ पर रहने वाला है। हम केमिकल रिएक्शंस जो होती हैं उनसे जुड़े हुए एस्पेक्ट्स को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब जब हम एक बात कर ही रहे हैं केमिकल रिएक्शन की, तो बच्चों याद होगा हमने थर्मोडायनामिक्स यूनिट भी पढ़ी है, और जब थर्मोडायनामिक्स पढ़ी थी तो वहां पर हमने क्या है एक लिमिटेशन पढ़ी थी हमारी थर्मोडायनामिक्स की, कि जो थर्मोडायनामिक्स है ना वो हीट के बारे में डील करती है, मतलब हीट कहाँ से कहाँ फ्लो करेगी, कैसे क्या करेगा, पूरा प्रोसेस जो है। बट जो थर्मोडायनामिक्स है उसमें हम स्पीड ऑफ रिएक्शन के बारे में नहीं पढ़ते। तो वो जो थर्मोडायनामिक्स है ना उसका एक नेगेटिव एस्पेक्ट था कि थर्मोडायनामिक्स जो है वो स्पीड ऑफ द रिएक्शन के बारे में डील नहीं करती है। यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि जब हमारी कोई केमिकल रिएक्शन होगी उसके लिए अगर डेल्टा जी की वैल्यू क्या आती है बच्चों, नेगेटिव आती है, तो अगर डेल्टा जी की वैल्यू क्या आती है, नेगेटिव आती है, तो वो हमारा प्रोसेस कैसा होता है बच्चों, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होता है, ठीक है। कैसा प्रोसेस होता है, स्पॉन्टेनियस होता है। और अगर डेल्टा जी की वैल्यू जो है वो क्या आती है बच्चों, पॉजिटिव, तो वो हमारा प्रोसेस कैसा हो जाता है, नॉन स्पॉन्टेनियस, ठीक है। तो थर्मोडायनामिकली भी हम किसी भी रिएक्शन से डील कर सकते हैं। चलो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो थर्मो इसमें Chemical Kinetics के अंदर हमें जिन टर्म्स से हमें डील करना है उनके बारे में, ठीक है। सिंपली अभी तक हमें सिर्फ ये समझना है कि जो Chemical Kinetics है उसमें हमें स्पीड ऑफ द रिएक्शन के बारे में बात करनी है। कुछ रिएक्शंस ऐसी होती है जो बहुत जल्दी हो जाती है, कुछ रिएक्शंस ऐसी होती है जो बहुत धीरे होती है, उनके बारे में हमें नहीं पढ़ना है। हमें उन रिएक्शंस को पढ़ना है जो कि इंटरमीडिएट स्पीड को फॉलो, मॉडरेट स्पीड से हो रही होती है, ठीक है। चलो moving to the next point is rate of reaction. जो यहाँ पे हमें इस चैप्टर में समझना है वो क्या समझना है कि रेट ऑफ रिएक्शन को हम कैसे लिखते हैं, कोई रिएक्शन किस स्पीड से हो रही है उसको हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे। तो यहाँ पे देखो, जो भी हमारी, मैंने मान लो एक रिएक्शन लिख ली, जनरल रिएक्शन कि reactant is converting into product, ठीक है। क्या रिएक्शन लिखी बच्चों मैंने, reactant is converting into product, ये मेरी एक रिएक्शन थी। अब यहाँ पर मैं क्या ऑब्जर्व कर रही हूँ कि जो रिएक्टेंट है तो मुझे rate of reaction, rate of reaction को मैं शॉर्ट में क्या रिप्रेजेंट कर रही हूँ, R O R, rate of reaction, ठीक है। रेट ऑफ रिएक्शन इस रिएक्शन के लिए मुझे लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगी, देखो सिंपल है, जो आर है ना उसकी कॉन्सेंट्रेशन जो है वो टाइम के साथ क्या होगी, डिक्रीज होगी। सिंपली हमें याद रखना है रिएक्टेंट धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, और प्रोडक्ट जो है वो धीरे धीरे क्या होता जा रहा है, बनता जा रहा है। प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन टाइम के साथ क्या हो रही है, इंक्रीज होती जा रही है, ठीक है, याद है हमें। अब रिएक्टेंट जो है वो डिक्रीज हो रहा है तो हमने यहाँ पे क्या साइन लगा दिया बच्चों, नेगेटिव का साइन हमें याद रखना है। अब डी जो है वो क्या दिखा रहा है, चेंज, कि डी आर या फिर डेल्टा आर भी बोल सकती हूं मैं इसको।
इसका मतलब क्या होगा? Change in concentration of reactant. Change क्या हुआ? R2 माइनस R1, जो अब है वो और जो पहले था वो, उसका डिफरेंस, ठीक है। तो minus D R divide by minus divide by D T, मतलब जो चेंज इन टाइम क्या हुआ उसके साथ, ठीक है। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या लिखा जाता है? Decrease in concentration of reactant with respect to time, या फिर क्या बोल सकती हूँ भाई, प्रोडक्ट जो है वो टाइम के साथ बढ़ रहा है, है ना, प्रोडक्ट जो है वो टाइम के साथ बढ़ रहा है, तो मैं इसको क्या लिखूंगी, प्लस साइन के साथ, तो इसको लिख दूंगी D P upon D T, ठीक है। अब याद रखो बच्चों, प्रोडक्ट जो है वो टाइम के साथ बढ़ रहा है, that means P two minus P one जो है वो हमारा पॉजिटिव आएगा, क्योंकि प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन लगातार बढ़ती जा रही है। ऐसे ही रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन लगातार कम होती जा रही है, तो जो हमारा R two minus R one आएगा ना, वो कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। तो यहाँ पे हमने ये भी कह सकते हैं कि नेगेटिव साइन इसलिए लगाया है ताकि ओवरऑल वैल्यू हमारी पॉजिटिव आ सके, क्योंकि रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चों, स्पीड ऑफ द रिएक्शन को ही तो रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, and speed can never be negative, speed को हम नेगेटिव में कैसे ऑब्जर्व कर सकते हैं, राइट। तो इस वजह से हमने यहाँ पे नेगेटिव साइन लगाया, ये भी हम बोल सकते हैं। तो सिंपली हमें क्या याद रखना है, जब भी रेट ऑफ रिएक्शन लिखोगे तो रिएक्टेंट जो है उसकी कॉन्सेंट्रेशन में change divide by change in time, ठीक है। साइन क्या लगाना है आगे, नेगेटिव। और जब प्रोडक्ट के लिए लिखोगे तो change in concentration of product divide by change in time, कितना टाइम लगा है उस प्रोसेस में। और यहाँ पे साइन कैसा रखना है तुम्हें सामने बच्चों, पॉजिटिव, ठीक है। सिंपल है, इजीली हम रिप्रेजेंट कर पाएंगे इस तरीके से, ठीक है। चलो अब हम बात कर लेते हैं यूनिट की, कि जो हमारी रेट ऑफ रिएक्शन होती है ना बच्चों, इसकी यूनिट क्या आएगी। तो सिंपली हम देख के बता सकते हैं, बता सकते हैं क्या कि यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन है, ऊपर कौन सी टर्म है बच्चों, कॉन्सेंट्रेशन वाली टर्म है, तो कॉन्सेंट्रेशन है वो हमें मोलैरिटी की फॉर्म में लेनी है, ठीक है। कौन सी फॉर्म में लेनी है, मोलैरिटी की फॉर्म में। तो यहाँ पे यूनिट क्या हो जाएगी कॉन्सेंट्रेशन की, मोल पर लीटर। क्या यूनिट हो जाएगी, मोल पर लीटर। नीचे क्या है बच्चों, टाइम है हमारे पास नीचे, है ना। तो टाइम के लिए मैं क्या लिखती हूँ, टाइम के लिए मैं लिखती हूँ या तो पर सेकंड हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है मिनट की फॉर्म में, अगर टाइम की बात हो रही है हमारे क्वेश्चन में तो पर मिनट, आवर की फॉर्म में भी हो सकता है। तो मतलब टाइम की यूनिट होनी चाहिए नीचे जो है, है ना। तो यहाँ से अगर सेकंड की फॉर्म में मैं लिखती हूँ तो यूनिट हमारी क्या हो जाएगी, मोल पर लीटर, मोल पर लीटर पर सेकेंड। तो ये हमारी क्या हो गई, यूनिट हो गई किसकी, रेट ऑफ रिएक्शन की यूनिट हो गई है, ठीक है। चलो अब यहाँ से क्लियर हो गया। तो मैं यहाँ पे सिंपली देखो मैंने रिप्रेजेंट यहाँ से हमने क्या किया हुआ है कि रेट ऑफ रिएक्शन का मतलब क्या है बच्चों, decrease in concentration of R, decrease in concentration of R divide by change in time, कि टाइम में कितना चेंज आया और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आर जो है वो कितनी डिक्रीज हुई है। साइन क्या लगाना है रिएक्टेंट के लिए, आगे नेगेटिव साइन लगाना है, ठीक है।
बराबर increase in concentration of product, कि जो प्रोडक्ट है उसकी कॉन्सेंट्रेशन में कितना इंक्रीज हुआ है, divide by change in time, और टाइम में कितना चेंज हुआ। तो प्रोडक्ट के लिए लिखना है तो पॉजिटिव साइन के साथ, और रिएक्टेंट के लिए लिखना है तो नेगेटिव साइन के साथ। चेंज कितना हो रहा है कॉन्सेंट्रेशन में with respect to time, that is what we call rate of reaction. ठीक है, क्लियर है। चलो अब हम चलते हैं नेक्स्ट। जैसे कि हमने यहाँ पे एक जनरल इक्वेशन लिख ली है, इस जनरल इक्वेशन में हमें क्या करना है बच्चों, रेट ऑफ रिएक्शन हमें लिख के दिखाना है। तो क्या हम लिख सकते हैं इसके लिए रेट ऑफ रिएक्शन? हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं। कैसे लिखना है देखो कि यहाँ पे बच्चों क्या है ना, ये जो स्मॉल ए है या फिर स्मॉल बी है, यहाँ पे जो स्मॉल सी है एंड जो स्मॉल डी है, वो क्या रिप्रेजेंट हमारा यहाँ पे कर रहा है। यहाँ पे ये रिप्रेजेंट कर रहा है इनके कोफिशिएंट को। जब कोई भी रिएक्शन हो रही है ना, उसके कोफिशिएंट को हमें डिवाइड में लिखना होता है। ठीक है, याद रखेंगे। तो ए क्या है बच्चों हमारा रिएक्टेंट है, तो सामने क्या लिखूंगी, माइनस का साइन और फिर D A upon D T लिख दिया। ठीक है, अब जो भी कोफिशिएंट है ना उसको नीचे डिवाइड और कर दो, तो यहाँ पे वन अपॉन ए, ए से डिवाइड कर दिया मैंने, तो ये मेरा क्या हो गया, minus one upon A D A upon D T. ये मैंने ए जो रिएक्टेंट है ना उसके टर्म्स में मैंने क्या कर दिया है बच्चों, जो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन है वो लिख दिया। ठीक है, अब बी के रिस्पेक्ट में लिखती हूँ, तो बी के रिस्पेक्ट में देखो रिएक्टेंट है ना जो बी है वो भी हमारा इस तरफ जो भी प्रेजेंट है ये क्या है हमारे रिएक्टेंट है, और उस तरफ जो भी प्रेजेंट है वो क्या है, प्रोडक्ट है। तो कैसे लिखूंगी, माइनस वन अपॉन बी, जो भी कोफिशिएंट है उसको डिवाइड में लिख दिया, and change in concentration of B with respect to time. तो ये मेरा क्या हो गया यहाँ पे, बी के रिस्पेक्ट में रेट ऑफ रिएक्शन आ गया। फिर उसके बाद मैं लिखती हूँ प्रोडक्ट के लिए, तो प्रोडक्ट है हमारा सी, कोफिशिएंट है स्मॉल सी, तो वन अपॉन स्मॉल सी कर दिया। ठीक है, फिर यहाँ पे क्या लिखूंगी, D C upon D T, product के लिए साइन पॉजिटिव रखना है आगे। ठीक है, फिर आगे लिखती हूँ वन अपॉन डी, फिर D D upon D T. तो ये मैंने क्या लिख दिया बच्चों, रेट ऑफ रिएक्शन लिख दिया फॉर दिस इक्वेशन। ठीक है, फिर उसके बाद देखती हूँ मैं एक जनरल इक्वेशन और लिख लेती हूँ, कोई भी जनरल इक्वेशन उसके लिए मैं फिर रिप्रेजेंट करती हूँ। जैसे मैंने यही इक्वेशन लिख ली, सिंपल है, two N two N two plus three H two, ये लिखती हूँ, N two plus three H two will give two N H three. तो इसके लिए रेट ऑफ रिएक्शन कैसे लिखा जाएगा बच्चों, इसके लिए रेट ऑफ रिएक्शन लिखा जाएगा कैसे, कोफिशिएंट यहाँ पे वन ही है, एन टू के सामने कुछ भी नहीं लिखा, दैट मीन्स वन कोफिशिएंट है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी, minus D N two upon D T is equals to minus one upon three D H two upon D T, मतलब हाइड्रोजन की कॉन्सेंट्रेशन में कितना चेंज हुआ। ठीक है, इज इक्वल्स टू प्रोडक्ट के लिए प्लस साइन के साथ कोफिशिएंट डाउन लिखेंगे यहाँ पे, तो ये क्या बन जाएगा, D D N H three upon में डी टी, ठीक है। तो इस तरीके से मुझे क्या रिप्रेजेंट करना है बच्चों, रेट ऑफ रिएक्शन को रिप्रेजेंट करना है इस वे में, ठीक है। चलो अब मैं यहाँ पे एक टर्म और देख लेती हूँ। क्या अगर मुझे मुझसे बोला जाए रेट ऑफ, क्या बोला जाता है, rate of disappearance, rate of disappearance of A पूछ लिया मेरे से, ठीक है। या फिर अगर मैं इस क्वेश्चन में बात करूं तो मैं कह रही हूं rate of disappearance of N two पूछ लिया, तो क्या मतलब है इसका कि मुझे वैल्यू किसकी निकालनी है, minus D N two upon D T की वैल्यू मुझे कैलकुलेट करके दिखानी है। This is what we are representing rate of disappearance of nitrogen, ठीक है। ऐसे ही अगर मुझसे कोई कहता है क्या निकालना है मुझे, rate of appearance, R O A means rate of appearance of what, rate of appearance of ammonia बोल दिया मेरे को, तो मतलब मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है, कोफिशिएंट को हटा के जो बच गया, ये कोफिशिएंट को हटा के जो बच गया मतलब D N H three upon D T की वैल्यू मुझे यहाँ पर कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें कैलकुलेट करना है rate of appearance of ammonia. तो रेट ऑफ अपीयरेंस निकालते टाइम बेसिकली हमें करना क्या है, या रेट ऑफ डिसअपियरेंस निकालते टाइम हमें जो ये साइन है ना उसका साथ में रखना है, लेकिन जो कोफिशिएंट है ना उसको हमें इन्वॉल्व नहीं करना है, ठीक है। जो कोफिशिएंट है उसको दूसरी तरफ भेज देंगे। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर अगर मैं लिखती हूँ सेम इसी चीज़ के लिए रिपीटेडली मैं करती हूँ इसी को, तो मैं क्या करूँगी, अगर ये वाली रिएक्शन है और मुझे बोला गया है कि मुझे निकालना है rate of appearance of A, sorry rate of appearance of C, क्योंकि अपीयरेंस जो है वो प्रोडक्ट के लिए निकालना होता है, प्रोडक्ट अपीयर होंगे टाइम के साथ और जो हमारे रिएक्टेंट है वो टाइम के साथ डिसअपियर होते चले जाएंगे ना, क्योंकि वो आपस में रिएक्ट करके प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो रेट ऑफ अपीयरेंस है वो प्रोडक्ट्स के लिए निकालेंगे, तो rate of appearance of C अगर मुझे लिखना है तो मैं, मुझे क्या कैलकुलेट करना है, that means मुझे कैलकुलेट करनी है ये value D C upon D T की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, ठीक है। ऐसे ही अगर मुझे बोला गया है कि rate of disappearance of rate of disappearance of A निकाल के मुझे दिखाना है, तो मतलब मुझे क्या वैल्यू निकालनी है बच्चों, मुझे माइनस साइन के साथ ये टर्म इतनी इंक्लूड करनी है, मतलब मुझे minus D A upon D T की वैल्यू कैलकुलेट करके दिखानी है। समझ में आई इतनी बात, ठीक है। बाकी जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट करती हूँ, तो कोई भी हमें कॉन्सेंट्रेशन कुछ भी गिवन हो उसके रिस्पेक्ट में रेट ऑफ रिएक्शन को इन सब के रिस्पेक्ट में इस किसी के भी इक्वल रख के मैं रेट ऑफ रिएक्शन निकाल सकती हूँ क्वेश्चन में, ठीक है। चलो अब यहाँ पर नेक्स्ट गिवन है Average rate of reaction. Average हम कब निकालते हैं बच्चों? जब हमारा टाइम ड्यूरेशन ज़्यादा हो और चेंज इन कॉन्सेंट्रेशन भी ज़्यादा हो, है ना, तो वहाँ पे हम क्या निकालते हैं? Average rate of reaction. Simply है हमारा यहाँ पे जब हम डेल्टा का यूज़ कर रहे हैं, मतलब हम वहाँ पे एवरेज रेट की बात कर रहे हैं, तो रेट ऑफ रिएक्शन अगर मुझे इस रिएक्शन के लिए लिखना है, reactant is converting into product, तो यहाँ पे क्या लिखूंगी? आर रिएक्टेंट है तो यहाँ पे minus delta R upon delta T, ठीक है, और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है, प्रोडक्ट के लिए पॉजिटिव आएगा तो delta P upon delta T, ऐसे करके लिख दूंगी। ऐसे ही अगर जब मैं इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन की बात करूंगी, that means what, मुझे एट एनी इंस्टेंट, इस इंस्टेंट पर क्या रेट ऑफ रिएक्शन चल रहा है एट अ पार्टिकुलर टाइम, तो मैं वहां पर क्या लिखती हूँ, स्मॉल डी से रिप्रेजेंट करती हूँ कि वहां पे मैं एट एनी इंस्टेंट बात कर रही हूँ, तो वहां पे टाइम जो है वो तो चेंज हो ही नहीं रहा। That means जो हमारा डेल्टा टी है वो नियरली हमारा कहाँ टेंड कर रहा है, जीरो की तरफ टेंड कर रहा है, ठीक है। तो इंस्टेंटेनियस में मुझे D R upon D T की फॉर्म में लिखना होता है, और यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन जब एवरेज रेट की बात करती हूँ तो delta R upon delta T लिखना होता है, ठीक है। सिंपल है, डेफिनेशन है, बस हमें डिफाइन कर लेनी है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है हमारा बच्चों यहाँ पे factors affecting rate of reaction, मतलब हमारे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कि हमारी रिएक्शन की स्पीड को अफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जब पहले फैक्टर की हम बात करते हैं तो जो पहला फैक्टर है बच्चों वो है कॉन्सेंट्रेशन। कॉन्सेंट्रेशन किसकी कॉन्सेंट्रेशन? कॉन्सेंट्रेशन हमारे रिएक्टेंट की, तो वो हमारे इफेक्ट करती है कहीं ना कहीं जो रिएक्शन की स्पीड है वो क्या होने वाली है। ज़्यादा रिएक्टेंट लोगे तो ज़्यादा रिएक्शन होने की पॉसिबिलिटी है एटम्स मॉलिक्यूल्स आयंस के बीच में, और प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होने की जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा है, ठीक है। तो रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर डिपेंड करती है। रिएक्टेंट की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो जितनी हम ज़्यादा लेंगे ना तो जो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन है वो भी कहीं ना कहीं क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। सेकंड है हमारा टेम्परेचर। जब हम टेम्परेचर की बात करते हैं तो बच्चों हमें क्या ऑब्जर्वेशन मिली है टेम्परेचर से रिलेटेड कि जब टेम्परेचर बढ़ता है, जब टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो रिएक्शन की जो स्पीड है ना वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो क्या हो जाता है, जनरली इंक्रीज हो जाता है। हर जगह हम नहीं कह सकते but most of the cases में ऐसा ही होता है, ठीक है। तो ये ऑब्जर्व किया गया है कि जब मैंने टेम्परेचर जो है ना उसको 10 डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज करती हूँ, जब मैं टेम्परेचर को इंक्रीज कर देती हूँ बाय 10 डिग्री सेल्सियस, तो जो मेरा रेट ऑफ रिएक्शन है, जो स्पीड ऑफ रिएक्शन है वो मेरा क्या है, ऑलमोस्ट डबल हो जाता है। क्या हो जाता है, ऑलमोस्ट डबल हो जाता है। रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो मेरा लगभग डबल वहाँ पे हो जाता है जब मैं रेट ऑफ रिएक्शन जो है उसको, टेम्परेचर जो है उसको इंक्रीज करती हूँ उस टाइम पर, ठीक है।
नेक्स्ट है बच्चों हमारा नेचर ऑफ रिएक्टेंट। तो डेफिनेटली जो हमारे रिएक्टेंट है वही तो प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो वो रिएक्टेंट हम कम लेंगे या ज़्यादा उसके ऊपर तो डिपेंड करेगा ही करेगा, बाकी उसी के साथ साथ इस बात पर भी डिपेंड करेगा कि जो हमने रिएक्टेंट लिया है ना उसका नेचर कैसा है। मतलब क्या कि वो रिएक्टेंट आपस में अच्छे से रिएक्ट कर पा रहे हैं या नहीं, क्या वो रिएक्टेंट के जो बॉन्ड है वो इजीली टूट पा रहे हैं कि नहीं टूट पा रहे हैं, वहाँ पे कितनी एनर्जी हमें रिक्वायर्ड होगी उस रिएक्शन को प्रोसीड कराने के लिए, तो वो सब हमारा क्या है नेचर ऑफ द रिएक्टेंट, और उसके ऊपर भी डेफिनेटली हमारी रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करने वाली है, ठीक है। जैसे कि मैं अगर यहाँ पे वो रिएक्शन लिखती हूँ आयोनिक का केस है ना, तो आयोनिक रिएक्शन जो थी बच्चों वो मैं क्या कह रही थी कि एक सेकंड भी नहीं लगता इस रिएक्शन को होने में, जैसे ही हमने इन दोनों रिएक्टेंट्स को मिक्स किया और हमारा क्या है ये प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो गया था, है ना। लेकिन ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो ये रिएक्टेंट्स हैं ना इनका नेचर कैसा है बच्चों, आयोनिक नेचर है, ठीक है। आयोनिक रिएक्शंस हमारी फास्ट हो रही हैं, तो क्यों हो रही है? क्योंकि नेचर जो हमने लिया है रिएक्टेंट का वो डिफर कर रहा है। दूसरी मैं रिएक्शन क्या लिखती हूँ यहाँ पे, N two plus three H two will give two N H three. तो ये वाली जो रिएक्शन है ना बच्चों ये हमारी क्या है इतनी फास्ट नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि यहाँ पर क्या है जो रिएक्टेंट है उनमें कौन से बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहे हैं, कोवेलेंट बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहे हैं, और कोवेलेंट बॉन्ड को तोड़ने में ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड होगी तो सिंपल सी बात है रिएक्शन इतना फास्ट नहीं हो पाएगी, है ना। बॉन्ड्स टूटेंगे फिर बॉन्ड्स बनेंगे। यहाँ पे आयोनिक बॉन्ड है, आयंस अलग हुए और दूसरे आयंस के साथ जुड़ गए जाके, ठीक है। तो ये रिएक्शन हमारी फास्ट है, ये स्लो है, तो कहीं ना कहीं जो हमारा रिएक्टेंट हमने लिया उसका जो नेचर है वो भी इफेक्ट करता है कि जो हमारी रेट ऑफ रिएक्शन है वो फास्ट होगी या फिर स्लो होगी, ठीक है। चलो moving to the next one point which is presence of catalyst, कि कैटलिस्ट जो है वो हमारी रिएक्शन की स्पीड को कैसे इफेक्ट कर सकता है। तो बच्चों जनरली जो है ना वो कैटलिस्ट हमारे अलग-अलग टाइप्स के होते हैं, कुछ हमारे पॉजिटिव कैटलिस्ट होते हैं, कुछ नेगेटिव कैटलिस्ट भी होते हैं। पॉजिटिव कैटलिस्ट वो वाले कैटलिस्ट होते हैं जो हमारी जो रिएक्शन की स्पीड हो है ना उसको बढ़ा देते हैं, मतलब रिएक्शन जो है ना वो फटाफट से हो जाएगी, ऐसे कैटलिस्ट भी होते हैं। और ऐसे कैटलिस्ट भी होते हैं नेगेटिव कैटलिस्ट जिनको बोलते हैं, जो कि हमारी रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर देते हैं, डिक्रीज कर देते हैं, स्लो डाउन कर देते हैं। बट जनरली हम पॉजिटिव कैटलिस्ट ही देखते हैं क्योंकि हमें रिएक्शन की स्पीड को जब बढ़ाना है तो हम पॉजिटिव कैटलिस्ट का ही यूज़ करेंगे उसमें, ठीक है। तो कैटलिस्ट की जब हम एक जनरलाइज्ड बात करते हैं तो क्या कहते हैं कि जो हमारे कैटलिस्ट हैं वो क्या करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कर देते हैं। रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर देते हैं बच्चों, इंक्रीज कर देते हैं। कैसे इंक्रीज कर देते हैं कि जब भी हमारी कोई रिएक्शन होती है ना तो ये हमारा जो रिएक्टेंट है उसको एक एनर्जी बैरियर क्रॉस करना होता है, ठीक है, उसको ये एक एनर्जी बैरियर क्रॉस करना होता है और जब ये एनर्जी का बैरियर क्रॉस हो जाता है तब हमारा जो प्रोडक्ट है ना उसका फॉर्मेशन हो पाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या देखती हूँ कि ये जो कैटलिस्ट जैसे ही मैं डालती हूँ तो वो क्या करता है कि ये जो हमारा बैरियर है ना इसकी एनर्जी को ही कम कर देता है, मतलब लो एक्टिवेशन एनर्जी जो है ना उसको क्या कर देता है, वो थोड़ा स्लो डाउन करता है। मतलब जो रिएक्टेंट था जिसको इस लेवल के एनर्जी को क्रॉस करना था, कैटलिस्ट ने उसकी एनर्जी लेवल को यहाँ तक कर दिया कि रिएक्टेंट बस तुम यहाँ से क्रॉस कर जाओ एक बार और फिर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करता है कैटलिस्ट रेट ऑफ रिएक्शन को कैसे बढ़ाता है हम डायरेक्टली अभी समझ सकते हैं क्या, by lowering the, by lowering the activation energy, ठीक है, एक्टिवेशन एनर्जी को क्या कर देता है, थोड़ा लो कर देता है। By lowering the activation energy वो क्या करता है, जो हमारे रेट ऑफ रिएक्शन है उसको इंक्रीज कर देता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है सरफेस एरिया ऑफ रिएक्टेंट। जितना ज़्यादा हमारा सरफेस एरिया होगा रिएक्टेंट का, रिएक्शन उतनी ही फास्ट होगी। अब तुम खुद सोच के देखो, एक तो तुम्हारे पास एक मोटी सी, मोटा सा बड़ा सा लकड़, लकड़ी है और <clears throat> उसको हमें जलाना है तो वो इतनी आराम से नहीं जल पाएगी, लेकिन वही हमने उस लकड़ी को एकदम पाउडर्ड फॉर्म में बना दिया, छोटे छोटे पीसेस कट कर दिए, तो वो लकड़ी अब आराम से हम उनको जला पाएँगे, अच्छे से आग उस पर लग पाएगी, है ना। तो क्या होता है, सरफेस एरिया जितना ज़्यादा होता है ना, रेट ऑफ रिएक्शन उतना ही बढ़ जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखती हूँ बच्चों कि सरफेस एरिया, एस ए का मतलब यहाँ पे मैं सरफेस एरिया को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। सरफेस एरिया मेरा जितना बढ़ता जाएगा तो कहीं ना कहीं वो रेट ऑफ रिएक्शन जो है उसको भी क्या करेगा, वो इंक्रीज कर देगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रेजेंस ऑफ रेडिएशंस, कि जो रेडिएशंस हैं वो क्या करते हैं, वो भी कहीं ना कहीं हमारे रेट ऑफ रिएक्शंस को बढ़ा देती हैं। देखो जो हमारी रेडिएशंस होती हैं सनलाइट वगैरह की प्रेजेंस में, तो कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जो सनलाइट की प्रेजेंस में होती है, प्रेफर, उसमें सनलाइट की प्रेजेंस जब होती है तो वो रिएक्शन जो है वो फास्ट हो जाती है। हर एक रिएक्शन के ऊपर सनलाइट का इफेक्ट नहीं होता है, बट कुछ रिएक्शंस जिसको हम फोटोकेमिकल रिएक्शंस बोलते हैं, वो रिएक्शन क्या होती है, लाइट की प्रेजेंस की वजह से वो फास्ट रिएक्शंस हो जाती हैं, ठीक है। तो कुछ रिएक्शंस जो कि डिपेंड करती है किसके ऊपर, रेडिएशंस की इंटेंसिटी कितनी है, कितनी लाइट उस रिएक्शन में मिल पा रही है, उस चीज़ के ऊपर अगर डिपेंड कर रही है तो वहाँ पर क्या होगा, रेट ऑफ रिएक्शन फास्ट हो जाती है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्या कहती हूँ, H two plus C L two, वहाँ पे ये कन्वर्ट हो गया किसमें, एच सी एल में। तो अगर यहाँ पर सनलाइट की प्रेजेंस थी तो रिएक्शन कहीं ना कहीं मैं कह रही हूँ फास्ट हो गई, ठीक है, लाइट की प्रेजेंस में। तो जो रिएक्शन लाइट, कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जो लाइट की प्रेजेंस में क्या हो जाती हैं, फास्ट हो जाती हैं, जल्दी हो जाती हैं। तो लाइट रेडिएशंस जो हैं हमारी, उनकी प्रेजेंस से भी हम रेट ऑफ रिएक्शन को अफेक्ट कर सकते हैं कुछ हद तक, कुछ रिएक्शंस को, ठीक है। तो ये हमारे क्या हैं बच्चों, सारे फैक्टर्स थे जो कि अफेक्ट करते हैं रेट ऑफ रिएक्शन को। क्या-क्या फैक्टर्स थे और क्या-क्या इनके रीजंस हैं, हमें ध्यान रखने हैं अच्छे से। क्या-क्या है बच्चों, कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएँगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ाएँगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा, कैटलिस्ट डालेंगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा, सब कुछ। सरफेस एरिया बढ़ाएँगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा, यूवी रेडिएशंस डालेंगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ाएँगे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ेगा, सब कुछ बढ़ाने से क्या है, रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ रहा है, हमें ये यहाँ पे समझ में आ गया है, ठीक है। चलो अब मूव करते हैं next law of mass action के बारे में समझते हैं। क्या <clears throat> जो हमारी लॉ है, लॉ ऑफ मास एक्शन, वो हमें क्या एक्सप्लेन करती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं बच्चों की जो लॉ ऑफ मास एक्शन है वो क्या कहती है कि मैंने मान लो स्टेटमेंट लिखने का ऐसा कोई, अ, बेसिक वो है नहीं ज़रूरत, क्योंकि हम समझ लेंगे कि ये क्या बोलना चाह रहे हैं। लॉ ऑफ जो ये लॉ ऑफ मास एक्शन है ना, इसके थ्रू हमें क्या एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं ये, उसके अकॉर्डिंग स्टेटमेंट हम अपने आप बना सकते हैं अपनी लैंग्वेज में, ठीक है। तो मान लो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, एक जनरल सी रिएक्शन लिखती हूँ जिसमें जो हमारे रिएक्टेंट है वो किस में कन्वर्ट हो रहे हैं, प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो जो ये हमारी लॉ ऑफ मास एक्शन है ना, ये हमें क्या कहती है, ये हमें बताती है कि अगर हम ये कोई भी गिवन रिएक्शन के लिए रेट ऑफ रिएक्शन मैं लिखना चाहती हूँ, क्या लिखना चाहती हूँ, rate of reaction, R O R means rate of reaction, मैं रिप्रेजेंट यहाँ पे कर रही हूँ आर ओ आर से, ठीक है। तो रेट ऑफ रिएक्शन को कैसे लिख सकती हूँ कि rate of reaction is directly proportional, ठीक है। इसने क्या कहा लॉ ऑफ मास एक्शन ने, rate of reaction is directly proportional to what, concentration of reactant, जो हमारे रिएक्टेंट है उसकी कॉन्सेंट्रेशन के, अच्छा ठीक है, raised to the power of their co-, uh, sto-, stoichiometric coefficient, raised to the power of stoichiometric coefficient, मतलब पावर में क्या लगा देना है, उनका कोफिशिएंट, तो बी का कोफिशिएंट बी है और ए का कोफिशिएंट ए है। तो ये हमारी सिंपल सी स्टेटमेंट है जो कि किसने दी है, लॉ ऑफ मास एक्शन ने के थ्रू हमें बताई गई, हमें समझनी है। क्या कहती है लॉ ऑफ मास एक्शन कि जो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन होगा, जो स्पीड ऑफ रिएक्शन होगी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करेगी जो हमारे रिएक्टेंट है ना उसकी कॉन्सेंट्रेशन के, और उनको रेज कर दो जो उनके स्टोकियोमेट्रिक पावर है, सॉरी स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है उनसे, ठीक है। This is what all about law of mass action, ठीक है ना। अब यहाँ से बच्चों क्या आता है हमारे पास, कि अगर मैं इस स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट को हटाती हूँ तो सॉरी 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 अगर मैं इस प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जो जो यहाँ पे मैंने लिखा है ना डायरेक्टली रिलेशन वाला, इसको मैं हटाती हूँ तो यहाँ पे मुझे कांस्टेंट के लेना पड़ेगा और फिर मैं इस इक्वेशन को इस फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकती हूँ A raise to power A and B raise to power B ठीक है? तो ये मैंने क्या रिप्रेजेंट कर दिया, हमारा यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर दिया है। तो ये जो हमारा यहाँ पर के आया बच्चों, इसको हम क्या बोलते हैं, रेट कांस्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, रेट कांस्टेंट बोल रहे हैं, ठीक है। के को क्या बोल रहे हैं हम, रेट कांस्टेंट बोल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है बच्चों की रेट कांस्टेंट को डिफाइन कैसे करें, तो मैं यहाँ पे क्या कहती हूँ, देखो मुझे रेट कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है, उसको डिफाइन करना है, तो मैं क्या कर सकती हूँ, तो मैं ये कर सकती हूँ कि अगर मैं ए की कॉन्सेंट्रेशन को वन कर दूं, बी की कॉन्सेंट्रेशन को वन कर दूं, तो मेरा रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो किसके बराबर आ जाएगा, रेट कांस्टेंट के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ, इफ़ मैं ए की कॉन्सेंट्रेशन को क्या मान लेती हूँ बच्चों, ए की कॉन्सेंट्रेशन को मान लेती हूँ कितना, वन, और जो बी की कॉन्सेंट्रेशन है उसको भी क्या मान लेती हूँ, वन मान लेती हूँ, ठीक है। तो जो मेरा रेट ऑफ रिएक्शन है, अब मैं उसको क्या लिख सकती हूँ, उस रेट ऑफ रिएक्शन को मैं लिख सकती हूँ के के बराबर लिख सकती हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं रेट कांस्टेंट को कैसे डिफाइन करूँगी कि रेट कांस्टेंट जो है वो मेरा रेट ऑफ रिएक्शन है, कब, जब मेरे रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन को मैंने क्या कर दिया, यूनिटी कर दिया। जब मैंने रिएक्टेंट और जो रिएक्टेंट्स हैं उनकी कॉन्सेंट्रेशन को बच्चों मैंने क्या कर दिया, यूनिटी वन कर दिया, तो हमारा क्या है वो रेट ऑफ रिएक्शन जो आया उसी को मैं क्या बोल रही हूँ, रेट कांस्टेंट बोल रही हूँ, ठीक है। चलो नेक्स्ट है यहाँ पर रेट कांस्टेंट को डिफाइन क्या कर दिया मैंने, it is defined as the rate of reaction when concentration of all the reactant is taken unity, ठीक है। मतलब हमने सारे रिएक्टेंट की जो कॉन्सेंट्रेशन है उसको यूनिटी जब मान लिया तो वहां पे जो मेरा रेट ऑफ रिएक्शन आया वो क्या आया मेरा, उसी को मैं क्या बोल रही हूँ, रेट कांस्टेंट, ठीक है। अब बात करते हैं ये सारे करेक्टरिस्टिक्स जो कि रेट कांस्टेंट के हैं और हमें अच्छे से याद रखने हैं। डायरेक्टली हमें यहाँ से पूछा जा सकता है रेट कांस्टेंट के बारे में कोई भी एक पॉइंट, ठीक है। क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होते हैं रेट कांस्टेंट के बारे में वो हमें समझना है। तो रेट कांस्टेंट जैसे जैसे इंक्रीज होता है रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो भी इंक्रीज होती है, ठीक है। क्योंकि हमारी रेट ऑफ रिएक्शन को मैं क्या लिख रही हूँ, rate of reaction is equals to K into concentration जो भी हमारे रिएक्टेंट के हैं वो, और यहाँ पर इस तरीके से मैं रेट ऑफ रिएक्शन लिखती हूँ according to law of mass action. तो यहाँ पर देखो जैसे ही के की वैल्यू इंक्रीज करोगे तो डायरेक्ट रिलेशन में है, तो मैं क्या कहूँगी कि अगर के को इंक्रीज करोगे तो रेट ऑफ रिएक्शन भी क्या करेगा, इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है।
दूसरा क्या है कि वैल्यू ऑफ के, भाई अलग-अलग रिएक्शन के लिए जो के की वैल्यू है वो अलग-अलग आएगी, जो रेट कांस्टेंट है उसकी वैल्यू अलग-अलग आएगी फॉर डिफरेंट डिफरेंट रिएक्शन, क्योंकि अलग-अलग रिएक्शन होगी, अलग-अलग कॉन्सेंट्रेशन होगी, अलग-अलग कोफिशिएंट्स होंगे, तो के जो है उसकी value reaction to reaction vary करती है, ठीक है। उसके बाद है के चेंजेस विद टेम्परेचर, जो के है जैसे ही हम क्या करते हैं टेम्परेचर को चेंज करते हैं, ठीक है, अभी जो हमारा टेम्परेचर है वो क्या होता है, चेंज होता है, तो भी हमारा जो के है वो भी क्या हो जाता है, साथ-साथ चेंज हो जाता है, ठीक है। तो टेम्परेचर के साथ हमारा जो रेट कांस्टेंट है वो भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। उसके बाद है बच्चों नेक्स्ट यूनिट ऑफ के, कि जो के है उसकी यूनिट क्या है हमारे पास, तो यहाँ पर जो के है हमारा रेट कांस्टेंट जो है उसकी यूनिट पे डिपेंड करती है ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन पर। अब ये ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन क्या होता है वो हमें समझना है, तो यहाँ पर हम देखेंगे पहले ऑर्डर ऑफ रिएक्शन के बारे में, फिर हम यूनिट ऑफ के पर आएँगे वापस से, ठीक है, कि यूनिट ऑफ के जो है वो फिक्स नहीं होती। जैसे अभी हमने रेट ऑफ रिएक्शन देखा तो रेट ऑफ रिएक्शन के यूनिट फिक्स है, ऊपर कॉन्सेंट्रेशन है, नीचे टाइम है, तो वहाँ की यूनिट हम क्या ले रहे हैं, मोल पर लीटर पर टाइम ले रहे हैं, ठीक है, मतलब अगर सेकंड है टाइम तो पर सेकंड हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो के होगा ना उसकी यूनिट हमारी फिक्स नहीं होती है, वो डिपेंड करती है on the order of the reaction. तो पहले हम सीख लेते हैं ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन क्या होता है, फिर हम वापस आएँगे रेट कांस्टेंट के यूनिट पर, ठीक है। तो चलो मूव करते हैं नेक्स्ट हमारा, पहले यहाँ पे रेट लॉ एक्सप्रेशन देखेंगे, क्योंकि ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन जो है वो कहाँ से निकलता है, रेट लॉ एक्सप्रेशन से निकलता है। तो पहले रेट लॉ एक्सप्रेशन समझते हैं क्या होती है। अब यहाँ पर भी स्टेटमेंट हम खुद से बना लेंगे, लेकिन मेरा यहाँ पे क्या है कि इक्वेशन मैंने लिख दी सेम वहीं पर कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है ना वो लॉ ऑफ मास एक्शन क्या कह रही थी, जरा ध्यान से देखो। लॉ ऑफ मास एक्शन हमें ये कहती थी बच्चों कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है उसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, A and B and C. यहाँ पे मेरे तीन रिएक्टेंट प्रेजेंट है ना, ए बी एंड सी, तो तीनों रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन का प्रोडक्ट लिखूँगी, ठीक है, और इनकी पावर में क्या लिखूँगी, ए बी एंड सी। तो ये वाली जो बात है ना, ये तो कौन बोलता है बच्चों, लॉ ऑफ मास एक्शन। ये कौन बताता है हमें, लॉ ऑफ मास एक्शन हमें ये बात बताती है। बट जब हम बात करते हैं किसकी, रेट लॉ एक्सप्रेशन की, तो वो हमें क्या कहती है, वो हमें ये सेम बात कहती है, बट डिफरेंस यहाँ पर आ जाता है। वो कहती है कि भाई जो रेट ऑफ रिएक्शन है ना वो हमारा ये तो होगा, ठीक है, कांस्टेंट लगा दो, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स लिख दो, इनका प्रोडक्ट करके लिख दो, ये स-, यहाँ तक तो सब ठीक है, बट जो यहाँ पर जो पावर आप लगा रहे हो ना, कोफिशिएंट उठा के इनकी पावर में रख रहे हो, दिस इज नॉट ओके, क्योंकि वो यहाँ पे जो कोफिशिएंट है ना वो कुछ और भी आ सकते हैं, पी क्यू आर, मतलब कोई भी कोफिशिएंट आ सकता है इनकी पावर में। ज़रूरी नहीं है कि जो पावर यहाँ पे इनके ऊपर हमने कॉन्सेंट्रेशन, अ, जो रिएक्टेंट की थी उनकी पावर में हम यही कोफिशिएंट लगाएं जो इनके स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट हैं। तो ये कोफिशिएंट आना ज़रूरी नहीं है, ये आ भी सकते हैं सेम किसी रिएक्शन के लिए और ये कोफिशिएंट सेम नहीं भी आ सकते हैं किसी रिएक्शन के लिए। तो यहाँ पर जो कोफिशिएंट्स होंगे वो डिफरेंट हो सकते हैं, इस वजह से ये डिफरेंस जो है बस वो यहीं पर है रेट ऑफ रिएक्शन में और जो हमारी कौन सी है रेट लॉ एक्सप्रेशन में, दोनों में बस यहीं पे डिफरेंस है कि पावर में लॉ ऑफ मास एक्शन कहती है कि कोफिशिएंट ही आएंगे और जो रेट लॉ एक्सप्रेशन है वो कहती है कि कोफिशिएंट ज़रूरी नहीं है आए, कोई डिफरेंट कोफिशिएंट्स भी आ सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से जो हमारी ये बात कही है वो किसने कही है, रेट लॉ एक्सप्रेशन ने कही है। कि-, किसने बोला है ये बात, रेट लॉ एक्सप्रेशन के थ्रू ये बात आई है। तो ये जो रेट लॉ एक्सप्रेशन जब हम किसी रिएक्शन के लिए दिख-, लिखते हैं तो यहाँ पर जो कोफिशिएंट्स आते हैं, इन कोफिशिएंट्स का जब हम सम करते हैं, इन कोफिशिएंट्स का जब हम सम करते हैं that means P plus Q plus R, तो इन कोफिशिएंट का जो ये सम होता है इसी को मैं क्या बोलती हूँ, ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन। इसी को मैं क्या बोलती हूँ, ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन बोल रही होती हूँ, ठीक है। और जो ये पी क्यू आर मतलब इनकी पावर में हम क्या टर्म्स लगा रहे हैं ये हम नहीं बता सकते हैं, हमें नहीं पता, क्योंकि जो भी ये हमारा पी क्यू आर जो भी हमने देखा है ना, ये क्या वैल्यूज आएंगी, ये हमारे एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किए जाते हैं, ठीक है। मतलब ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन जो है वो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन जो है ना वो हमारा क्या है, एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किया जा रहा होता है, थ्योरेटिकली नहीं किया जा रहा होता, ठीक है, एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड। तो ये बातें हमें यहाँ पर याद रखनी है। तो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन जो है वो हमारा थ्योरेटिकली हम नहीं देख सकते हैं किसी इक्वेशन को देख के कि भाई जो कोफिशिएंट है उसके वो पावर में लगा तो वो लॉ ऑफ मास एक्शन कहती है, और डेफिनेटली वो वहाँ से जो हमारा है ऑर्डर नहीं निकल के आता किसी भी रिएक्शन का। वो हमारा एक्सपेरिमेंटल पूरा कॉन्सेप्ट है, एक्सपेरिमेंट के थ्रू किसी भी रिएक्शन का ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन देखा जाता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो हमारा ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन है वो क्या है, sum of the power to which concentration terms are raised in rate law expression. यही तो हमने अभी पढ़ा, हमने क्या पढ़ा कि जो रेट लॉ एक्सप्रेशन में जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स है ना उनकी पावर में हमने क्या लिखा है, उन सब का सम जो होगा ना वही हमारा क्या होगा, ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन होगा, ठीक है। तो ये हमारा ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन आएगा। अब मैं क्या कह रही हूँ कि जो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन है ना वो मेरा डायरेक्टली वहाँ पे कोफिशिएंट नहीं लिखे जाते हैं, वहाँ पे ये एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किया जाता है। और ऐसा क्यों होता है कि वहाँ पे कभी कोफिशिएंट जो है वो सेम हो भी सकते हैं जो स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है और उनसे अलग भी हो सकते हैं, तो ऐसा होता क्यों है?
ऐसा इसलिए होता है कि जो कोई भी रिएक्शन होती है ना, वो ज़रूरी नहीं कि एक सिंगल ही स्टेप में जो हमें दिखाई दे रहा है उसी में हो, वो मल्टीपल स्टेप्स में होती है, हो सकती है। तो वहाँ पे ऐसी रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस बोलते हैं। तो वहाँ पर अलग अलग स्टेप्स फॉलो होते हैं। तो दो स्टेप में रिएक्शन हुई, तो दो स्टेप में अगर रिएक्शन हुई तो उनमें से एक स्लो स्टेप होगा, एक फास्ट स्टेप होगा, और स्लो स्टेप के ऊपर रेट ऑफ द रिएक्शन जो है वो डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझाती हूँ। यहाँ पे क्या लिखा है, ये रिएक्शन हमें गिवन है, ठीक है, ये रिएक्शन हमें गिवन है two N two O five plus four N O two plus O two. अब इस रिएक्शन को देख के हमें क्या लगेगा कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है उसको मुझे कैसे लिखना चाहिए, N two O five as sure हम मुझे यहाँ पे लिखना ही है क्योंकि एन टू ओ फाइव जो है वही तो मेरा रिएक्टेंट है, और इसके पावर में मैं क्या लिखूंगी, जो भी इसका कोफिशिएंट है उसको मैं क्या लिख दूंगी, उसके पावर में लिख दूंगी। लॉ ऑफ मास एक्शन मुझे ये कहती थी, है ना, लॉ ऑफ मास एक्शन मुझे ये कहती थी। लेकिन जब मैंने रेट लॉ एक्सप्रेशंस लिखी इसके लिए, तो ये मैं कैसे लिख रही हूँ, ये मैंने लिखी है इसके लिए रेट लॉ एक्सप्रेशन। क्या लिखी है मैंने इसके लिए, ये रेट लॉ एक्सप्रेशन लिखी हुई है बच्चों ये, ठीक है। अब रेट लॉ एक्सप्रेशन लिखी है तो वो उसमें एन टू ओ फाइव की पावर टू नहीं आई है ना, और इसका मतलब जो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन है वो क्या होता है, पावर में जो लिखा है उनका सम, अगर एक से ज़्यादा रिएक्टेंट है और एक ही है तो जो पावर में लिखा है वो। तो यहाँ पे इसका जो ऑर्डर है वो क्या कैलकुलेट दिख रहा है मुझे, यहाँ पे क्या आएगा, फॉर वन ऑर्डर आएगा, क्योंकि इसकी पावर जो है वो वन है, तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है ये। अब ये देखना ज़रूरी है कि मुझे कैसे पता चला ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, तो सिंपल सी बात है, एक्सपेरिमेंटली मैंने देखे इसके स्टेप्स की कैसी ये रिएक्शन हो रही है। तो ये देखा गया कि इस तरीके से हमारी ये रिएक्शन हुई है कि दो स्टेप्स में, दो दो स्टेप्स में जो ये रिएक्शन है ना वो कंप्लीट हुई होगी। तो इस वजह से हम क्या कह रहे हैं, सॉरी, जो ये रिएक्शन है वो दो स्टेप में रही होगी, जिसमें से एक स्लो स्टेप रहा होगा और एक फास्ट स्टेप रहा होगा, और जो स्लो स्टेप है उसमें सिर्फ एक ही एन टू ओ फाइव का मॉलिक्यूल इन्वॉल्व होगा, ठीक है। तो इसलिए मैं क्या कह रही हूँ, यहाँ पे ऑर्डर क्या है, वन है, ठीक है। ये अभी हम एक मैकेनिज्म के थ्रू समझेंगे, बट अभी के लिए सिर्फ ये देखेंगे कि इसके लिए जो रेट है वो हमारा कितना आया, रेट है वो इस तरीके से लिखा गया according to rate law expression, इस वजह से इसका ऑर्डर जो है वो कितना आया, वन आया, ठीक है। फिर यहाँ पे ये रिएक्शन गिवन है हमें, तो यहाँ पर देखेंगे कि देखो जो लॉ ऑफ मास एक्शन है उसके अकॉर्डिंग भी इसी तरीके से आया, और जो रेट लॉ एक्सप्रेशन है उसमें भी ऐसे ही आया, क्योंकि यहाँ पे कोफिशिएंट वन ही है। तो यहाँ पर जो ऑर्डर है वो हमारा क्या आएगा, वन आएगा, क्योंकि जो पावर है वो क्या है, वन है, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड है बच्चों, ये हम कुछ नहीं कह सकते इस बारे में। यहाँ पर इस रिएक्शन के लिए मैं क्या देख रही हूँ, एन ओ टू की पावर वन और एफ टू की पावर वन, तो यहाँ पर ऑर्डर कितना हो जाएगा बच्चों, इसकी पावर भी वन है और इसकी पावर भी वन, तो ऑर्डर क्या हो गया, one plus one, that means यहाँ पे ऑर्डर कितना है, two order, second order reaction है ये हमारी, ठीक है।
ये यहाँ पे NO plus O three will give NO two plus O two तो यहाँ पे रेट मैंने लिखा NO और O3 दोनों के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो यहाँ पे एक पावर वन है, यहाँ पे वन है। तो ऑर्डर जो है वो मेरा यहाँ पे कितना हो जाएगा? One plus one that means ये कितने के इक्वल हो गया? टू के इक्वल हो गया, ठीक है? यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो ये मेरी कौन सी ऑर्डर की रिएक्शन है? देखो पावर में टू और यहाँ पर वन तो टू प्लस वन कितना हो गया? थ्री तो ये मेरी कौन सी रिएक्शन है? थर्ड ऑर्डर की रिएक्शन है। यहाँ पर देखो पावर में क्या है ये? थ्री बाई टू तो ये जो थ्री बाई टू ऑर्डर की रिएक्शन है that means what कि जो ऑर्डर है ना बच्चों ऑर्डर ऑफ़ रिएक्शन है, वो कैसा हो सकता है? ऑर्डर ऑफ़ रिएक्शन जो है ना, वो फ्रैक्शनल भी हो सकता है। ऑर्डर हमारा फ्रैक्शनल भी हो सकता है। ठीक है? यहाँ पे देखो पावर में क्या है? रेट रेट लो एक्सप्रेशन के थ्रू ये सारे रेट्स मैंने लिखे हैं, ठीक है? तो रेट यहाँ पे इस रिएक्शन के लिए क्या ऑब्जर्व किया गया एक्सपेरिमेंटली एच आई की पावर पे ज़ीरो आया है ना? लेकिन अगर लॉ ऑफ़ मास एक्शन देखें तो एच आई की पावर पे दो आना चाहिए था बट हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि हमने तो रेट लो एक्सप्रेशन से ही ऑर्डर ऑफ़ द रिएक्शन निकालना होता है, जो कि एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज होती हैं, ठीक है? तो यहाँ पर वैल्यू पावर में क्या है? ज़ीरो तो यहाँ पे इसका मतलब ये हमारी कौन सी रिएक्शन है? ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है? ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन है, ठीक है? नेक्स्ट है H two plus C L two ने मिलकर क्या दिया? टू एच सी एल बनाया। तो ये भी हमारी कैसी रिएक्शन है बच्चों देखो, ना तो H2 के ऊपर डिपेंड कर रहा, ना Cl2 के ऊपर speed of the reaction depend कर रही है। दैट मीन्स ये भी हमारी कैसी रिएक्शन है, ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन हो गई है, ठीक है? कैसी रिएक्शन हो गई है? ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन हो गई। अब यहाँ पे है यूनिट ऑफ़ रेट कांस्टेंट अगर मुझे निकालनी है तो मैं कैसे निकाल सकती हूँ? तो अगर मेरा, देखो एनथ के लिए हमने एक जनरल सा फॉर्मूला बना के लिखा हुआ है, फिर अगर ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन है तो यूनिट क्या आएगी, फ़र्स्ट ऑर्डर है तो क्या आएगी, तो वो तो मैं यहाँ से चेक कर लूँगी किसी भी रिएक्शन को कि ये ज़ीरो ऑर्डर है, फ़र्स्ट ऑर्डर है, और उसके लिए फिर यूनिट क्या निकल के आएगी वो देख लेते हैं। तो यूनिट का हमारा एनथ ऑर्डर के लिए जनरल फॉर्मूला लिखा हुआ है क्या, मोल पर लीटर की power one minus N per second. तो मान लो मेरा ऑर्डर ऑफ़ रिएक्शन एन जो है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ऑर्डर ऑफ़ द रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर मेरी जो रिएक्शन है वो बच्चों कैसी है, ज़ीरो ऑर्डर रिएक्शन है, मतलब एन की वैल्यू क्या है, ज़ीरो। तो यहाँ पे जो यूनिट है, यूनिट ऑफ़ के जो है वो क्या आएगी, तो एन की जगह ज़ीरो रख के देख लो, यहाँ पे क्या हो जाएगा एन की वैल्यू ज़ीरो रखने पर, मोल पर लीटर पर सेकेंड, ठीक है, क्या हो जाएगा, मोल पर लीटर पर सेकेंड, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे अगर एन की वैल्यू वन है, मतलब फ़र्स्ट ऑर्डर रिएक्शन अगर है हमारी, तो यूनिट क्या आएगी फिर, तो एन की वैल्यू वन रख दो, तो क्या लिखोगे, मोल पर लीटर की पावर वन माइनस वन क्या हो जाएगा, ज़ीरो, और पर सेकेंड, तो मतलब ये पूरी क्वांटिटी तो वन बन गई ना, तो इसकी यूनिट क्या आ गई फर्स्ट ऑर्डर के लिए, पर सेकेंड हमारी जो है वो यूनिट आ गई। ऐसे ही एन की वैल्यू टू थ्री फोर रख के किसी भी ऑर्डर की रिएक्शन के लिए हम यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर लेंगे। अब यहाँ पे बात आती है बच्चों की कई बार हमें क्या है कॉन्सेंट्रेशन के बजाय अगर प्रेशर गिवन है क्वेश्चन में तो प्रेशर के टर्म्स में अगर हमें क्या करना है यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है तो हम क्या करेंगे। तो हमें पता है कॉन्सेंट्रेशन के यूनिट क्या है, मोल पर लीटर, और अगर प्रेशर है तो हम किस में मेजर कर लेंगे, एटमॉस्फेयर में। तो वहाँ पर यूनिट के लिए जनरल फॉर्मूला एटमॉस्फेयर की पावर वन माइनस एन पर सेकेंड बन जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा एक जनरल सी बात है जो हम समझ सकते हैं। ठीक है, सिंपल है, क्लियर हो जाएगा आराम से, इसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी। हमें देखो सिंपल बात याद रखनी है, लॉ ऑफ मास एक्शन हमें क्या कहता है कि भाई जो भी हमारे रिएक्टेंट है ना उनकी कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर रेट डिपेंड करता है और पावर में उनके कोफिशिएंट को रख दो, फिर रेट लो एक्सप्रेशन आई। उन्होंने कहा नहीं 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 ऐसा नहीं होता है, यहाँ पे पावर में ज़रूरी नहीं है कि इनके कोफिशिएंट ही आए, पावर में कुछ भी आ सकता है जो कि एक्सपेरिमेंटली हम डिटरमाइन करते हैं। और जो ये पावर में आया ना इनका, अगर रिएक्टेंट एक से ज़्यादा है तो उन सभी पावर्स का सम कर दो, वही हमारा क्या हो जाता है, ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन हो जाता है। क्योंकि जो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन है ना वो डिपेंड करता है स्लो स्टेप में। जब हम मैकेनिज्म की बात करते हैं तो, तो हर एक रिएक्शन हमें जैसी दिख रही होती है एक सिंगल स्टेप में नहीं होती, मल्टीपल स्टेप्स में होती है। तो ऐसी रिएक्शंस को हम कॉम्प्लेक्स रिएक्शन बोलते हैं, अभी हम उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं बच्चों, molecularity of the reaction. Molecularity of the reaction का मतलब यहाँ पर क्या है कि जब हमारी कोई रिएक्शन हो रही है तो वहाँ पर कितने मॉलिक्यूल्स, कितने, अ, रिएक्टिंग स्पीसीज पार्टिसिपेट कर रही है, वो हमारी क्या होती है, मोलिकुलरिटी ऑफ द, अ, रिएक्शन। तो number of reacting species which collide simultaneously to bring about a chemical change, उसी को हम क्या बोलते हैं, मोलिकुलरिटी ऑफ द रिएक्शन। अगर एक सिंगल मॉलिक्यूल है तो यूनिमॉलिक्यूलर, बाय मॉलिक्यूलर, तीन मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है, ट्राई मॉलिक्यूलर, तो इसको हम क्या बोल रहे हैं, मोलिकुलरिटी ऑफ द रिएक्शन। ठीक है, अब हम यहाँ पर देख लेते हैं क्या ऑर्डर में और मोलिकुलरिटी में क्या डिफरेंस होता है। ठीक है ना, ऑर्डर में और मोलिकुलरिटी में क्या डिफरेंस होता है। तो ऑर्डर जो है बच्चों वो हमारा क्या है, एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किया जाता है। ऑर्डर जो है वो हमारा एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किया जाता है। मोलिकुलरिटी जो है वो बच्चों हमारा एक थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है। क्योंकि मान लो मैंने कुछ भी अगर रिएक्शन लिखी तो मैं सिंपली देखूँगी कितने मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व हैं, तो मैं क्या कह दूँगी इसकी मोलिकुलरिटी इतनी है क्योंकि इस रिएक्शन के अंदर इतने मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व हैं। लेकिन जो हमारा ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन होता है ना, उसमें क्या है कि मुझे उसके स्टेप्स देखने होते हैं और स्लो स्टेप के ऊपर ऑर्डर डिपेंड करता है। एक्सपेरिमेंटली हम ये देखते हैं, तो ये हमारा पूरा एक्सपेरिमेंटल कॉन्सेप्ट है, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट नहीं है। ठीक है, दूसरा, अभी अभी हम ऑर्डर कैलकुलेट करके आए हैं, तो यहाँ पर मैं, हमने क्या देखा था कि जो ऑर्डर है वो फ्रैक्शनल हो सकता है, है ना।
ऑर्डर जो है ना वो हमारा कैसा हो सकता है, इट मे बी फ्रैक्शनल, जो है ऑर्डर हमारा वो फ्रैक्शनल भी हो सकता है, लेकिन जो मॉलिक्यूलरिटी है कैन नेवर बी फ्रैक्शनल, वो हमारी कभी भी फ्रैक्शनल नहीं हो सकती है। मॉलिक्यूलरिटी जो है वो कभी भी हमारी फ्रैक्शनल नहीं हो सकती। भाई हम कोई भी रिएक्शन कर रहे हैं तो हम सिंपली यही बोलेंगे ना भाई दो मॉलिक्यूल इन्वॉल्व हैं, तीन मॉलिक्यूल, चार मॉलिक्यूल रिएक्शन कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं आधा मॉलिक्यूल रिएक्शन कर रहे हैं ना। तो molecularity can never be fractional, ठीक है। तो ये हमें बातें कुछ ध्यान रखनी कि मॉलिक्यूलरिटी और ऑर्डर जो है उसमें डिफरेंस होता है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं एलिमेंट्री रिएक्शंस के बारे में। तो एलिमेंट्री रिएक्शंस क्या होती हैं, जो एक सिंगल स्टेप में कंप्लीट हो जाती हैं उसको हम क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री रिएक्शंस बोलते हैं, ठीक है। ऐसी रिएक्शन जो सिंगल स्टेप में कंप्लीट हो जाए उसको क्या बोलते हैं, एलिमेंट्री रिएक्शन बोलते हैं। और दूसरी हमारी कौन सी होती है बच्चों, कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस होती हैं जो हमारी मल्टीपल स्टेप्स में कंप्लीट होती हैं। मतलब जिनको, अ, तुम्हें देखने में ये ऐसी लग रही है कि ये रिएक्शन इस तरीके से हुई, two N two O five ने four N O two plus O two बना लिया, लेकिन ये सिंगल स्टेप में नहीं हुई है ये रिएक्शन, और इसी वजह से हमारा जो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन है वो हमें जैसा दिख रहा होता है रिएक्टेंट वैसा नहीं आता है, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या कहती हूँ, ये रिएक्शन किस वे में प्रोसीड हुई है कि पहले स्टेप में, ये हमारा फर्स्ट स्टेप है, ठीक है, फिर ये हमारा सेकेंड स्टेप हुआ है, दो स्टेप में ये रिएक्शन कंप्लीट हुई है, ना कि सिंगल स्टेप में। तो पहले स्टेप में क्या हुआ, एन टू ओ फाइव जो था वो क्या हुआ, टूट गया। किस में टूट गया, एक एन ओ टू उसने बनाया और एक एन ओ थ्री बना लिया, ठीक है। फिर दूसरे स्टेप में क्या हुआ, जो ये एन ओ थ्री था ना, यहाँ से जो निकला था ये एन ओ थ्री दूसरे एन टू ओ फाइव का जो मॉलिक्यूल था ना, दो एन टू ओ फाइव है ना हमारे पास, तो जो दूसरा एन टू ओ फाइव बचा हुआ था उसके साथ इस एन ओ थ्री ने कंबाइन किया और फिर इसने क्या बना लिया भाई, टू ये एन टू ओ फाइव और एन ओ थ्री, तो तीन नाइट्रोजन ये रहे, तो थ्री एन ओ टू बन जाएँगे यहाँ से, और एक ओ टू एक्स्ट्रा यहाँ से बाहर निकल गया, ठीक है। तो ये रिएक्शन एक, अ, सिंगल स्टेप में ऐसा ना हो कि इन दो स्टेप्स को फॉलो करते हुए हो रही है, ठीक है। जो फर्स्ट स्टेप होता है बच्चों वो स्लो स्टेप होता है, जो सेकंड स्टेप हुआ वो हमारा फास्ट स्टेप हुआ, और जो स्लो स्टेप होता है वही हमारा कौन सा स्टेप होता है बच्चों, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है, ठीक है। जो स्लो स्टेप होता है वही कौन सा होता है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है, जिसको मैंने यहाँ लिखा है आर डी एस, ठीक है। रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है ये हमारा, और इसी रेट डिटरमाइनिंग स्टेप के ऊपर ही ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो है वो इसी स्लो स्टेप के ऊपर डिपेंड करता है, इसी स्लो स्टेप के ऊपर जो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है वो डिपेंड कर रहा होता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, देखो इन दोनों रिएक्शंस, ये जो रिएक्शन है वो इन दो स्टेप्स में हुई। अब मैं जैसे ही इन दोनों रिएक्शंस को ऐड करूँगी तो एन ओ थ्री से एन ओ थ्री कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि ये उस तरफ है ये इस तरफ, तो इधर आएगा तो कैंसिल कर सकती हूँ, और यहाँ पे प्रोडक्ट क्या बन जाएगा, two N two O five, four N O two, three N O two and one N O two, four N O two and साथ में क्या बन गया ओ टू। तो ये मेरा जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो स्लो, स्लो वाले स्टेप के ऊपर ऑर्डर डिपेंड करता है और रेट ऑफ रिएक्शन भी हमारा स्लो वाले स्टेप पे डिपेंड करता है। तो मतलब जो रेट है वो हमारा किसके ऊपर डिपेंड करेगा, स्लो स्टेप वाले की जो रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। That is rate is directly proportional to N two O five की कॉन्सेंट्रेशन, और यहाँ पे एन टू ओ फाइव का कोफिशिएंट सिर्फ वन ही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसकी वजह से हमें क्या समझ में आया कि जो ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन हमें इस रिएक्शन के लिए मिला वो हमें सिर्फ क्या मिला, वन मिला है, ना कि टू मिला है, जो कि हमें ओवरऑल रिएक्शन में दिखाई दे रहा था, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है बच्चों हमारा कि कोई भी रिएक्शन है वो जैसी हमें दिख रही होती है वो हमारे सामने ओवरऑल रिएक्शन लिखी होती है। वो कौन सी रिएक्शन लिखी होती है हमारे सामने, ओवरऑल रिएक्शन लिखी होती है, और उस ओवरऑल रिएक्शन से हम ऑर्डर ऑफ रिएक्शन नहीं कैलकुलेट कर सकते। जो हमारी रिएक्शंस होती हैं ना वो कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस होती हैं कुछ, तो वो जो कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस हैं उनमें ऑर्डर ऑफ रिएक्शन उनके स्लो स्टेप के ऊपर डिपेंड करता है, और इस वजह से हम कहते हैं कि जो हम रिएक्शन हो रही है वो एक्सपेरिमेंटली ही उसका ऑर्डर डिटरमाइन कर सकते हैं, थ्योरेटिकल लेवल पे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। चलो यहाँ से क्लियर हुई बातें यहाँ से कुछ। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन के बारे में, ठीक है। किसके बारे में बात करते हैं, इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन के बारे में। तो यहाँ पर बच्चों हमें क्या दिख रहा है, हम दो ऑर्डर हमें मेनली पढ़ने होते हैं यहाँ पे, जीरो ऑर्डर और फर्स्ट ऑर्डर के रिएक्शंस को, ठीक है। बट यहाँ पे हमें क्या है, सेकेंड ऑर्डर का भी थोड़ा बहुत देख लेंगे, तो zero first and second enough रहता है। इन ऑर्डर की जो हमारी इक्वेशंस क्या बनेगी क्या नहीं, उनके बारे में हमें समझना है अभी, ठीक है। तो जब हम बात करते हैं फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन का मतलब क्या है, देखो सबसे पहली बात तो ये कि मैंने इक्वेशन लिखी reactant is converting into product, ठीक है। रिएक्टेंट जो है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। अब मुझे यहाँ से क्या दिखा, मैं रेट ऑफ रिएक्शन कैसे लिखूंगी, minus D R upon D T ऐसे लिखूंगी ना। जो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन है वो मैं कैसे लिखूंगी, minus D R upon D T लिखूंगी, जो कि मेरा किसकी इक्वल आ जाएगा, जो कि इस तरीके से भी लिख सकती हूँ ना, के इंटू आर की पावर क्या लिखूंगी यहाँ पे, जीरो लिखूंगी, क्योंकि ऑर्डर मुझे जीरो की बात करनी है, मतलब रिएक्टेंट के ऊपर क्या रख, लिखा होगा जीरो, उसका कोफिशिएंट जो है वो क्या रहा लिखा है मैंने यहाँ पे जीरो लिखा है, ठीक है, मतलब सॉरी इसका जो पावर में लिखा है वो क्या लिखा है, जीरो। तो यहाँ से ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन मेरा जीरो कैलकुलेट हुआ। रेट ऑफ रिएक्शन को मैं इस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकती हूँ कि नहीं, बिल्कुल ये बताओ, मैं लास्ट में अभी हम यही तो पढ़ के आए हैं, तो इस वे में मैंने रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर दिया, रिप्रेजेंट कर दिया। अब इन दोनों को लेके चलती हूँ, इक्वेट करके चलती हूँ और फिर इक्वेशन बनाती हूँ फॉर जीरो ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है। तो यहाँ से देखते हैं, Minus d R upon d t is equals to K into R की पावर ज़ीरो। अब आर की पावर ज़ीरो मतलब ये वन हो गया ना, तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, minus d R is equals to K into d T, है ना। अब क्या करूँगी, इंटीग्रेट कर दूंगी दोनों तरफ, क्या कर दूंगी, इंटीग्रेट कर दूंगी। तो इंटीग्रेट करूंगी तो माइनस साइन इस तरफ लिख लेते हैं, है ना। तो इंटीग्रेशन करूंगी d R is equals to minus K और यहाँ पे किसका इंटीग्रेशन, डी टी का इंटीग्रेशन, ठीक है। अब डी आर का जो इंटीग्रेशन है वो क्या हो गया, आर। डी आर का इंटीग्रेशन क्या हो गया, आर, और यहाँ से माइनस के और डी टी का इंटीग्रेशन क्या हो गया, स्मॉल टी, और प्लस में मैंने आई जो इंटीग्रेशन कांस्टेंट है आई वो लगा दिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कंडीशन लगाती हूँ स्टार्टिंग की कि क्या रही होगी, ताकि मेरा आई की जो वैल्यू है वो कैलकुलेट होके आ जाए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कंडीशन ये लगाती हूँ कि व्हेन, जब हमारा क्या था, टाइम जीरो था, t is equals to zero था, तो आर की कॉन्सेंट्रेशन जो रिएक्टेंट है उसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी थी, are note थी, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये कंडीशन मैं लगाऊंगी तो यहाँ पे क्या लिखूंगी, आर की वैल्यू are note थी, जब टाइम क्या था, ज़ीरो था, तो यहाँ से मेरी आई की वैल्यू जो है वो क्या आ गई, कैलकुलेट होके are note value आ गई है। अब इस are note की वैल्यू, आई की जो वैल्यू आई है are note, उसको मैं इस इक्वेशन में रख देती हूँ जो मेरी फर्स्ट इक्वेशन थी वो यहाँ से सेकेंड इक्वेशन से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखती हूँ क्या, R is equals to minus K T plus R naught, और इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, are note इस आर को इस तरफ ले आई, R naught minus R is equals to K T. तो ये मेरी इक्वेशन बच्चों कौन सी आ गई, जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए इक्वेशन मैंने डिराइव कर ली, इंटीग्रेटेड फॉर्म में इक्वेशन को मैंने डिराइव कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बच्चों, इस इक्वेशन को जो मैंने अभी कैलकुलेट करी है ना, R naught minus R is equals to K T, इसको मैं कौन सी फॉर्म में लिखना चाहती हूँ, y is equals to M X plus C की फॉर्म में लिखना चाहती हूँ, ठीक है। तो मैं इसको इस तरफ लेके जाती हूँ, आर को इस तरफ ले आती हूँ और के टी को इस तरफ ले आती हूँ, ठीक है। तो माइनस के टी और प्लस are note, ठीक है ना। इसको मैं इस वे में लिख सकती हूँ, कुछ नहीं किया मैंने, जो के टी है इसको इस तरफ ले आई तो माइनस के टी हो गया, आर जो है उसको इस तरफ ले गई तो प्लस का आर हो गया, और are note तो साथ में प्लस का है ही इसके, ठीक है। तो इस इक्वेशन को मैं इस फॉर्म में भी डेफिनेटली लिख सकती हूँ ना। अब यहाँ से मैंने ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि ये क्या है मेरा वाई, क्योंकि रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन टाइम के साथ चेंज हो रही है तो ये वेरिएबल है, एक्स और वाई मुझे वेरिएबल्स लेने होते हैं ना। तो ये मेरा हो गया वाई, ये मेरी कौन सी रिप्रेजेंटेशन हो गई, एम इंटू एक्स फॉर्म की रिप्रेजेंट हो गई, और यहाँ पे जो are note है वो मेरा क्या है, कांस्टेंट है, सी है, क्योंकि इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन रिएक्टेंट की क्या है, फिक्स है, तो are note मैंने किसको माना है, कांस्टेंट को मान लिया। अब मैं एक्स में और वाई में क्या करना है, मुझे प्लॉट करना है। एक्स मेरा यहाँ पे क्या है, टाइम, क्योंकि टाइम चेंज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम के बीच में और यहाँ y क्या है मेरा r, इसके बीच में जब मैंने ग्राफ प्लॉट किया तो मैंने इस तरीके की इक्वेशन पाई, क्योंकि जो मेरी लाइन इक्वेशंस होती हैं y is equals to m x plus c, उसका मुझे इस तरीके से प्लॉट देखने को मिलता है, ठीक है। जो ये मेरा c है, are note जो वैल्यू है, ये मेरा क्या है c, और ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है are note, इस डिस्टेंस को, और जिसको कि मैं क्या बोल रही हूँ, इंटरसेप्ट बोल रही हूँ, ठीक है। क्या बोल रही हूँ, इंटरसेप्ट बोल रही हूँ। और जो ये स्लोप है वो मेरी क्या है, ये जो m की वैल्यू है वो मेरी किसको रिप्रेजेंट करती है, स्लोप को रिप्रेजेंट करती है। तो जो ये माइनस के है ना वो मेरा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, स्लोप को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर समझ लेनी है, ओके। अब उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं क्या, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की बात कर लेते हैं कि फर्स्ट ऑर्डर के केस में क्या होता है। तो जब हम फर्स्ट ऑर्डर की बात करते हैं तो यही हमारी इक्वेशन बनेगी, रेट ऑफ रिएक्शन को हमने इस वे में रिप्रेजेंट कर दिया, बस अब की बार फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो यहाँ पावर में क्या आएगा, वन आ जाएगा, है ना। रिएक्टेंट को हमें लिखना है मतलब अब की बार। अब हम इसको करते हैं रिएक्शन को इंटीग्रेट, तो कैसे करेंगे, इन दोनों को इक्वेट हमने कर दिया है तो मैं क्या लिखूंगी, D R is equals to R को इधर ले आओ, सेम वाली जो टर्म्स है ना उसको इधर ले आओ, तो यहाँ पे क्या लिख दिया, डी आर अपॉन are, इसका इंटीग्रेशन, और इधर क्या लिखूंगी, माइनस के डी टी, ठीक है, इस फॉर्म में लिख दिया। अब इसका इंटीग्रेशन कर दो तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, one up D R upon R, D x upon x का इंटीग्रेशन क्या होता है बच्चों, एल एन एक्स होता है, और यहाँ पे माइनस के टी और प्लस में फिर क्या लगा देंगे, आई इंटीग्रेशन कांस्टेंट। फिर कंडीशन लगा देते हैं, कंडीशन क्या लगाएंगे कि जब हमारा टी ज़ीरो था, ये एल एन एक्स मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये आर की बात हो रही है तो आर की फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है, एल एन आर हो जाएगा। अब कंडीशन क्या लगाऊंगी कि जब हमारा टाइम क्या है, ज़ीरो है, तो आर किसके बराबर रहा होगा, are note के बराबर रहा होगा, ठीक है। जब हमारा टाइम ज़ीरो था तो आर किसके बराबर रहा होगा, are note के बराबर रहा होगा। तो यहाँ से मेरी क्या इक्वेशन बन जाएगी कि L N R naught time zero रख दिया तो यहाँ से आई की वैल्यू क्या आ गई, एल एन आर नोट आ गई, ठीक है। मैं यहाँ पे इक्वेशन में पुट करूंगी तो क्या बनेगा, L N R is equals to minus K T plus L N R naught, ठीक है। ये इक्वेशन मैंने यहाँ पे लिख दी है पूरी, ठीक है ना। अब यहाँ से मेरी इक्वेशन क्या बन गई, L N R naught minus L N R is equals to K T. इस फॉर्म में लिख सकती हूँ ना मैं, कोई दिक्कत नहीं है। एल एन आर नोट है, एल एन आर को इस तरफ ले आई तो L N R naught minus L N R हो गया, और के टी को इस तरफ लेके चली गई तो बराबर में क्या लिख दिया मैंने उसको, के टी लिख दिया, ठीक है। अब एल एन ए माइनस एल एन बी क्या होता है, L N A upon B, that means L N R naught upon R is equal to K T के इक्वल मेरा यहाँ पर आ गया है। तो ये देखो, ये जो कर्व है ना वो मैंने इसी के लिए यहाँ पे बनाया हुआ है। किसका, देखो इसको मैं क्या मान रही हूँ, y मान रही हूँ, इसको मैंने mx की फॉर्म मान ली और इंटरसेप्ट यहाँ पे मेरा क्या हो गया, मतलब ज़ीरो हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके की इक्वेशन से मैंने इसको कंपेयर कर लिया है। तो y की वैल्यू मेरी log R naught upon R हो गई और x के जो कोऑर्डिनेट है वहाँ पे मैंने t ले लिया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे x क्या है, t को रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर जो यहाँ पे स्लोप है, अच्छा यहाँ पे जो स्लोप होगी मेरी वो क्या रहेगी, अच्छा मैंने यहाँ पे पहले क्या कर लिया है बच्चों, सिंपली अच्छा ध्यान दीजिए, मैंने लॉग की फॉर्म में इसको चेंज कर लिया था। तो लॉग की फॉर्म में जब चेंज करूँगी तो ये 2.303 जो है उससे डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल इक्वेशन जब ली हुई है तो ये वाली इक्वेशन इससे रिप्रेजेंट कर पाऊंगी मैं इजीली। देखो इससे भी कर सकते हैं जैसे मैं अभी बता रही हूँ, बट यहाँ पर ये वाली जो इक्वेशन है पहले उसको देख लो कैसे करना है। तो मैं यहाँ पर इसको कैसे लिख सकती हूँ बच्चों, देखो एल एन आर और यहाँ पर क्या है, टी है। तो इस इक्वेशन को पहले मैं ऐसे लिखती हूँ, एक मिनट, ये हमारा क्या हो गया, कांस्टेंट है, क्योंकि are not हमारा कांस्टेंट है। तो मैं इसको कैसे लिख सकती हूँ, एल एन आर लिख सकती हूँ, ठीक है। इसको इधर लेके चली गई, फिर इसको भी इधर लेके चली गई, तो मैं यहाँ पे इसको इधर ले आई, तो इधर क्या हो गया, L N R is equals to minus K T plus L N R naught. मतलब सिंपल है, इस वाली टर्म को मैं इधर लेके गई और के टी को इधर ले आई, ठीक है। तो क्या बन गया ये, L N R minus K T plus L N R naught. इसको मैंने क्या मान लिया बच्चों, वाई, इसको मैंने क्या मान लिया, एम एक्स, और इसको मैंने क्या मान लिया, सी। तो यहाँ पे intercept L N R naught represent कर रहा है, जो माइनस के है डाउन द की तरफ जो स्लोप जा रही है वो क्या है हमारी, ये माइनस के, एक्स जो है वो टी से रिप्रेजेंट हो गया और एल एन आर जो है वो हमारा वाई को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है अगर मैं इसको इस फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर देती हूँ तो कैसे, एल एन आर, जैसे ये इक्वेशन थी, इसको मैं L N R naught upon R लिख के ए बाई बी वाला फॉर्मूला लगा के बराबर के टी लिखूं, तो मैं इसमें भी ग्राफ प्लॉट कर सकती हूँ बच्चों। y is equals to M X plus intercept क्या मान लूँ, अगर ज़ीरो मान लेती हूँ तो, ठीक है। तो मैं मैं यहाँ पर ये वाला ग्राफ भी प्लॉट कर सकती हूँ L N R naught upon R में, और साथ में एक्स यहाँ पे क्या है टी, और स्लोप जीरो है, जो ये हमारा है इंटरसेप्ट सी वो क्या है ज़ीरो है। तो इस तरीके का कर्व हमारा इसमें आ जाएगा। तो इसको भी मैं ड्रॉ कर सकती हूँ, ऐसा जो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बट यहाँ पे प्लॉट जो हुआ था उसके अकॉर्डिंग था। अब ये जो L N R naught upon R is equals to K T मैंने इसको लिखा है ना, इस नेचुरल लॉग को अगर मैं लॉग बेस टेन में चेंज करती हूँ तो कैसे लिखूंगी, तो मैं इसको लिखूंगी two point three naught three log R naught upon R.
Is equals to K T, ठीक है। और फिर 2.303 को इधर लेके जाऊंगी तो क्या बन जाएगा, log R naught upon R is equals to K T upon 2.303 plus यहाँ पे ज़ीरो मान के, और फिर ये क्या मानूंगी भाई, मेरा y को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये पूरा m को, और जो x है उसको t रिप्रेजेंट करेगा, और इंटरसेप्ट क्या हो जाएगी, ज़ीरो। तो log R naught upon R versus T जब मैं ग्राफ प्लॉट करूँगी तो मेरा ये नीचे वाला ग्राफ आ जाएगा, ठीक है। तो ये मुझे बस ध्यान रखना है इस तरीके से कि क्या मैं प्लॉट करने वाली हूँ, उसमें अपने अकॉर्डिंग मैं बस इक्वेशन के साथ कंपेयर मुझे करना है और फिर उसको क्या कर देना है, प्लॉट कर देना है अकॉर्डिंगली, ठीक है। चलो, तो ये वाला जो कर्व है वो आप खुद बना के देखना, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पे मुझे आर और टी के बीच में मुझे ग्राफ प्लॉट किया हुआ है मैंने यहाँ पे, तो ये हम खुद ट्राई करके देखेंगे और मुझे बताना है कि आपसे ये प्लॉट हो पाया कि नहीं हो पाया, ठीक है। चलो अब यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं फॉर सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन। जब हम बच्चों सेकेंड ऑर्डर की बात करते हैं तो एज सच डेरिवेशन में और सब में जाने की ज़रूरत है नहीं, डायरेक्टली इक्वेशन को याद रखेंगे। इक्वेशन क्या बनती है सेकेंड ऑर्डर के लिए, one upon R is equals to K T plus one upon R naught बनती है, ठीक है। यहाँ पर देखो हम जब ग्राफ प्लॉट करेंगे तो ये हमारा वेरिएबल है y, क्योंकि आर की कॉन्सेंट्रेशन चेंज होती है टाइम के साथ, आर नोट हमारा फिक्स है, तो ये हो गया c और ये हमारा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एम एक्स को। तो ये हमारी इक्वेशन हो गई y is equals to M x plus C. और मैं यहाँ पे ग्राफ प्लॉट करूँगी one upon R versus T में, तो कुछ इस तरीके का ग्राफ मुझे प्लॉट होता हुआ मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद मुझे यहाँ पे बात करनी है किसकी, हाफ लाइफ पीरियड की। तो जब मैं हाफ लाइफ पीरियड की बात करती हूँ तो मेरा जो जीरो ऑर्डर रिएक्शन है उसके लिए मेरा हाफ लाइफ निकल के आता है कितना, जो मेरा हाफ, अच्छा फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन मैं लिख लेती हूँ पहले यहाँ पे, for first order zero order reaction, for zero order reaction, zero order reaction के लिए जो मेरा टी हाफ आता है बच्चों वो हमारा कितना आता है, आर नोट अपॉन टू के, ठीक है। और जो हमारा फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होती है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, उसके लिए हमारा टी हाफ हमें याद रख लेना है कितना हो जाएगा, point six nine three, zero point six nine three divide by K, ठीक है। तो ये हमें हाफ लाइफ के फॉर्मूला भी डायरेक्टली याद रख लेने हैं। एज सच उसमें कुछ है नहीं कि सिंपल सी बात है, आर की जगह जब हम आर नोट बाई टू रखेंगे तो वो हमारा टी हाफ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है next rate of radioactive disintegration. जो हमारी रेडियो एक्टिव रिएक्शंस होती हैं वहाँ पे हमारा फर्स्ट ऑर्डर जो रिएक्शन, अ, का फॉर्मूला है वही फॉलो होता है। तो rate of radioactive disintegration जो है वहाँ पर हमारा ये ही फॉर्मूला फॉलो होगा जो कि हमारा फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स जो होती है उसी को ही फॉलो किया जाता है जो हमारी रेडियो एक्टिव रिएक्शंस होती हैं उनमें, ठीक है। तो वहाँ पर हम क्या देखते हैं, जो हम फॉर्मूला लिख रहे हैं फर्स्ट ऑर्डर के लिए जो हमारा डिराइव होके आया है, क्या कि के टी जी, वहाँ पर हम क्या लिखते हैं बच्चों, log R naught upon R. Last में वहाँ पे हमारा रिलेशन क्या आया था, log R naught upon R is equals to K T, K T upon two point three naught three, ऐसे ही तो हो गया था ना। तो यहाँ पर भी सेम है हमारा, यहाँ पर हमने क्या किया है, सिर्फ के की जगह हमने लैम्डा लिख दिया है और आर नोट अपॉन आर की जगह एन नोट अपॉन एन लिखा है, बस इतना सा डिफरेंस है। बाकी जो radioactive decay reaction, radioactive disintegration reactions होती हैं वहाँ पर हमारा यही वाला पूरा जो फॉलो होता है प्रोसीजर, ठीक है। यहाँ पर जो टी हाफ जो है वहाँ पे हम क्या लिखते हैं, देखो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए zero point six nine three divide by K लिखते हैं और यहाँ पर क्या है, के को की जगह हमने लैम्डा लिख दिया। जो लैम्डा है वो हमारा डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट के फॉर्म में बोला जाता है, ठीक है। जो लैम्डा है इसको हम क्या बोल रहे हैं, डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट, बस नाम अलग है, काम जो है वो बिल्कुल सेम है। तो डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट जो है इसको हम यहाँ पर बोल रहे हैं और इसके अलावा यहाँ पे कोई अलग सा डिफरेंस जो है वो यहाँ पे नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन तो फॉलो होती ही है और रेडियो एक्टिव रिएक्शंस में अगर हमें कभी एवरेज लाइफ पूछा जाए तो हम निकाल सकते हैं। एवरेज लाइफ को हमें रिप्रेजेंट करना है टो से, ठीक है। एवरेज लाइफ को हमने टो से रिप्रेजेंट करना है और टो का फॉर्मूला ये क्या हो जाएगा, T half T half upon zero point six nine three, ठीक है। T half upon zero point six nine three हमारा टो हो जाएगा, जो कि हम इसको कैसे लिख सकते हैं, one upon zero point six nine three को सोल्व करने पर वन पॉइंट फोर फोर आएगा। तो tau is equals to one point four four into T half, ठीक है। तो ये हमें बेसिक कुछ फॉर्मूलाज हैं जो कि डायरेक्टली याद रख लेने हैं, ये हमें जो न्यूमेरिकल्स हम सोल्व करेंगे उनमें काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करते हैं next pseudo first order reaction के बारे में। शूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस हमारी क्या होती हैं, ये हमारी ऐसी रिएक्शंस होती हैं जो हमारी दिखने में तो ऐसी हों जैसे फर्स्ट ऑर्डर काइनेमेटिक्स को फॉलो कर रही हो, फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स को दिखने में होती हैं सिर्फ ऐसी, बट एग्जैक्टली ये जो रिएक्शंस होती हैं ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शंस को फॉलो नहीं कर रही होती है ना। तो ऐसी रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, शूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन बोलते हैं। एग्जाम्पल्स इसके ध्यान रखेंगे एक दो, जैसे कि हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर। एस्टर का जब हाइड्रोलिसिस होता है तो ये एग्जाम्पल है हमारे पास, ये हमारी ऐसी रिएक्शन है जो कि शूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। Hydrolysis of cane sugar C twelve H twenty two O eleven, जो शुगर है उसमें हम वाटर डालेंगे तो वो दो पार्ट्स में ब्रेक हो जाता है, एक ग्लूकोज में और एक फ्रक्टोज में। तो ये जो है हमारा शुगर केन का हाइड्रोलिसिस या फिर हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर, ये जो रिएक्शंस हैं हमारी ऐसी रिएक्शंस हैं जो कि pseudo first order kinetics, pseudo first order reactions बोली जा रही हैं, ठीक है। तो ये सिंपल बेसिक पॉइंट है, याद रखेंगे। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं अबाउट कोलिजन थ्योरी।
कोलिजन थ्योरी क्या है बच्चों, वो हमें वो जो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस है इसके ऊपर बेस्ड है हमारी कोलिजन थ्योरी। ये हमें क्या बताती है कि जब भी कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है तो डिपेंड करेगा कि जो हमारा प्रोडक्ट बन रहा है ना वो इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है कि जो पार्टिकल्स हैं उनमें कितने नंबर ऑफ कोलिजन्स हो रहे हैं। रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल प्रोडक्ट में कन्वर्ट होंगे तो उनमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर में कोलिजन्स होने चाहिए। भाई पार्टिकल्स आपस में आके टकराएंगे कुछ, तभी तो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा। और जो ये प्रोडक्ट बन भी रहे हैं ना, इनमें भी क्या होना चाहिए कि ये जो प्रोडक्ट है वो पार्टिकल्स आपस में टकरा रहे हैं उनकी ओरिएंटेशन के ऊपर भी डिपेंड करता है कि ऐसे नहीं कि मान लो मेरे पास कोई रिएक्शन हो रही है, ए के मॉलिक्यूल हैं बी के, तो ए और बी, बी के मॉलिक्यूल्स भी बहुत सारे होंगे, ए के मॉलिक्यूल्स भी, तो यहाँ पर ए, ए के पार्टिकल्स अगर आपस में टकराएंगे तो उस चीज़ का कुछ फ़ायदा नहीं है ना, क्योंकि, अ, जो प्रोडक्ट है उसका फॉर्मेशन तो कब होगा जब ए और बी के पार्टिकल्स आपस में टकराएंगे। तो कोलिजन्स ज़्यादा से ज़्यादा हो वो तो ज़रूरी है ही, बट साथ के साथ जो मेरे कोलिजन्स हो रहे हैं वो इफेक्टिव भी होने चाहिए, है ना। मतलब ए और बी के जो पार्टिकल्स हैं वो आपस में टकराएं जिससे कि प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो, उनकी ओरिएंटेशन प्रॉपर होनी चाहिए। ये नहीं ए और बी को आपस में टकराना है, ऐसे टकराएंगे तो प्रोडक्ट बनेगा, वो आ रहे हैं और इस तरीके से टकरा रहे हैं, तो जो उनकी ओरिएंटेशन है, कोलिजन की फ्रिक्वेंसी है, ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें उनकी एक्टिवेशन एनर्जी, थ्रेशोल्ड एनर्जी, सब फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि जो हमारी, जो हमारा प्रोडक्ट है वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, जो रिएक्शन है वो किस डायरेक्शन में जा रही है, प्रोडक्ट बन पा रहा है कि नहीं बन पा रहा है, ठीक है। तो जो कोलिजन थ्योरी है हमारी वो कौन से साइंटिस्ट ने दी थी, मैक्स फ्रेंज ने दी थी, और ये हमारी काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के ऊपर बेस्ड है। किसके ऊपर बेस्ड है? काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के ऊपर ये हमारी जो थ्योरी है वो बेस्ड है। उसके बाद है हमारा यहाँ पे अजम्पशंस। यहाँ पर ये कहता है कि भाई जितने भी हमारे कोलिजन्स हो रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर कोलिजन्स होने चाहिए मॉलिक्यूल्स के बीच में, पहली बात तो। और अगर ये कोलिजन्स हो भी रहे हैं तो ये कोलिजन्स हमारे कैसे होने चाहिए, इफेक्टिव कोलिजन्स होने चाहिए, ठीक है, ये कोलिजन्स इफेक्टिव होने चाहिए, कुछ प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर पाए। अब उसके बाद है हमारा कि जो रेट ऑफ रिएक्शन होगा, किस स्पीड से हमारी रिएक्शन होगी, वो डायरेक्टली डिपेंड करेगी किसके ऊपर, कोलिजन फ्रीक्वेंसी के ऊपर वो डिपेंड करेगी। कोलिजन फ्रीक्वेंसी मतलब किस स्पीड से, कितनी जल्दी जल्दी फटाफट से हमारे, अ, कोलिजन्स हो रहे हैं बिटवीन द रिएक्टिंग स्पीसीज, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट हमारा कि क्या-क्या बैरियर्स हो सकते हैं जब हमारा प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहे हैं रिएक्टेंट, तो वहाँ पर क्या-क्या बैरियर्स हो सकते हैं। तो फर्स्ट है कि रिएक्टेंट जो है उनके पास कुछ थ्रेशोल्ड एनर्जी होनी चाहिए। मतलब यहाँ पर मैं समझती हूँ क्या कि जब मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि ये रिएक्टेंट की एनर्जी है और इसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना है, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या है, एक बैरियर होता है। इस बैरियर, ये जो एनर्जी, इस तरफ हम क्या लिख रहे हैं, एनर्जी को लिख रहे हैं, और इस तरफ मैं रिप्रेजेंट करती हूँ किसको बच्चों, प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन को, ठीक है। तो जब मेरी कोई भी रिएक्शन प्रोसीड हो रही है ना, तो मैं क्या देखती हूँ कि ये रिएक्टेंट जो है वो प्रोडक्ट में इस तरफ जाके कन्वर्ट होगा। तो इस रिएक्टेंट को ना बच्चों इस एनर्जी बैरियर को क्रॉस करना पड़ेगा। इस इतनी एनर्जी जो है ना वो उसके पास होनी चाहिए, तभी जाकर वो क्या कर पाएगा, प्रोडक्ट के अंदर कन्वर्ट हो पाएगा, ठीक है। तो ये जो पूरी एनर्जी होती है, इसी एनर्जी को मैं क्या बोलती हूँ, थ्रेशोल्ड एनर्जी बोलती हूँ, ठीक है। इसी एनर्जी को मैं क्या बोलती हूँ, थ्रेशोल्ड एनर्जी बोलती हूँ। इसी एनर्जी को हमने क्या बोला है, थ्रेशोल्ड एनर्जी बोला है कि इतनी एनर्जी होनी चाहिए। अब क्या है, इस थ्रेशोल्ड एनर्जी की बात तो ठीक है, अब जो हमारा रिएक्टेंट है उसके पास अपनी कुछ अमाउंट में एनर्जी तो है। अब ऐसा तो नहीं है ना कि रिएक्टेंट बिल्कुल जीरो लेवल पर है, इसके पास अपनी कुछ अमाउंट में एनर्जी अभी है और मतलब बाकी अमाउंट की एनर्जी अभी उसको चाहिए, तभी वो प्रोडक्ट बना पाएगा। तो जितनी उसके पास है वो तो ठीक है, और जो बच गई उसको हम क्या बोलते हैं, इस वाली एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी बोलते हैं। इतनी एनर्जी अभी उस रिएक्टेंट को चाहिए जिसके बाद वो जाकर प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो पाएगा, ठीक है। तो ये हमारी क्या हो जाएगी, एक्टिवेशन एनर्जी हो जाएगी, जो इसको फर्दर रिक्वायर्ड है सच that कि वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो पाए, ठीक है। चलो अब उसके बाद यही बात यहाँ पर हो रही है कि reactant must possess threshold energy, कि रिएक्टेंट के पास इतनी एनर्जी होनी चाहिए जिससे कि वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो पाए। और दूसरा ओरिएंटेशन फैक्टर है कि उनके जो मॉलिक्यूल्स आपस में कोलाइड कर रहे हैं, पार्टिकल्स जो भी हैं वो प्रॉपर ओरिएंटेशन में एक दूसरे के साथ कोलाइड कर पाए, ठीक है। तो यहाँ से जो अपना फॉर्मूला लास्ट में निकल के आता है रेट ऑफ रिएक्शन का, तो वो ये रिलेशन निकल के आता है कि जो रेट ऑफ रिएक्शन है that will be equal to Z A B into P into E raise to power minus E A upon R T, ठीक है। ध्यान से देखेंगे जो जेड ए बी है वो हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, कोलिजन फ्रिक्वेंसी को। तो कोलिजन फ्रिक्वेंसी अच्छी होनी चाहिए तो हमारी रेट ऑफ रिएक्शन अच्छी होगी, फास्ट होगी, ज़्यादा होगी, ठीक है। दूसरा है ओरिएंटेशन फैक्टर, ओरिएंटेशन भी सही होना चाहिए तो हमारा रेट ऑफ रिएक्शन उसके ऊपर भी डिपेंड कर रहा है। और थर्ड है बच्चों fraction of molecules having proper energy, वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स जिनके पास प्रॉपर एनर्जी है तभी तो वो जाके प्रोडक्ट बन पाएगा। तो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स हमें कैसे देखना है, जरा ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पर देखो एनर्जी लिखी है और इधर मैंने क्या लिखा है, फ्रैक्शन ऑफ रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स। तो यहाँ पे देखो जो फर्स्ट है ये मेरा रिप्रेजेंट कर रहा है बच्चों किसको, टेम्परेचर टी वन को की कंडीशन को, जो ये वाला कर्व है जो मैं व्हाइट से अभी लेके जा रही हूँ इधर से, तो ये जो कर्व है ना ये मेरा टेम्परेचर को रिप्रेजेंट कर रहा है टी वन को, कि कोई टेम्परेचर था और फिर ये इतने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स की एनर्जी इस लेवल की थी और इतने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स की एनर्जी इस लेवल की थी। अब मैं क्या कह रही हूँ कि ये मेरा एनर्जी बैरियर है, जो मैंने थ्रेशोल्ड एनर्जी वाला बैरियर है ना, वो मान लिया कि भाई इतनी एनर्जी जो है ना वो होनी चाहिए पार्टिकल्स के पास, तभी वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या देख रही हूँ कि जब मेरा टेम्परेचर जो है ना वो टी वन है तो उस टाइम पे सिर्फ इतने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं जिनके पास प्रॉपर ओरिएंटेशन और प्रॉपर एनर्जी जो अपने पास रख रहे हैं, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, टेम्परेचर को इंक्रीज कर दिया। देन मैं यहाँ पे क्या लिखूंगी, T two is greater than T one. तो मैंने टेम्परेचर को जब इंक्रीज किया तो क्या हुआ, उनको एनर्जी मिली, पार्टिकल्स को एनर्जी मिली, तो ज़्यादा फ्रैक्शन ऑफ पार्टिकल्स जो हैं वो इस एनर्जी बैरियर को क्रॉस कर पाए, है ना, क्योंकि उनकी एनर्जी बढ़ गई तो वो जो बैरियर था ना उसको ज़्यादा पार्टिकल्स क्रॉस कर पाए, जिसकी वजह से अब हमारे इस बैरियर को क्रॉस करके जाने वाले पार्टिकल्स के नंबर ज़्यादा हो गए हैं, तो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बढ़ रहे हैं। तो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स को कौन सी टर्म रिप्रेजेंट कर रही है, ये वाली E raise to power minus E A upon R T. तो ये हमारा क्या है, इतने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनकी अपनी प्रॉपर एनर्जी होगी उस टाइम पर, ठीक है। चलो उसके बाद है हमारा एक टर्म यहाँ पे टेम्परेचर कोफिशिएंट। टेम्परेचर कोफिशिएंट जो है बच्चों वो रेशो होता है rate constant at T plus ten degree Celsius and rate constant at temperature T degree Celsius. Starting में भी जब मैं फैक्टर्स को अभी डिस्कस कर रही थी तब भी मैंने यही बात बताई थी कि जब हम टेम्परेचर को टेन डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज कर देते हैं तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो लगभग डबल हो जाता है, ठीक है। तो यही तो बात मैं यहाँ पे कह रही हूँ कि रेट कॉन्स्टेंट की वैल्यू जब मैंने टी प्लस टेन पे निकाली और रेट कांस्टेंट की वैल्यू जब मैंने टी डिग्री सेल्सियस पे निकाली तो उनका जो रेशो है वो जनरली हमारा रिएक्शंस के लिए दो तीन के आसपास आता है, जनरली दो आता है, दो से थोड़ा बहुत ऊपर आ जाता है, तो ऑलमोस्ट दो से तीन तक उसका रहता है वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों हमारा यहाँ पे effect of catalyst on rate of reaction. जो कैटलिस्ट है जिसके बारे में हमने बात की थी, तो वो कैटलिस्ट जो है वो रेट ऑफ रिएक्शन को कैसे इफेक्ट करता है। तो जो कैटलिस्ट है, देखो सिंपल सी बात है, रिएक्शन हो रही है, ठीक है, कैटलिस्ट बिल्कुल आराम से शांति से जा रहा होता है और वो रिएक्शन को की स्पीड को बढ़ाने के लिए जाता है, वो रिएक्शन की स्पीड को बढ़ाता है। रिएक्शन का जो ये बैरियर है ना कि यहाँ पे जो रिएक्टेंट की एनर्जी इतनी थी, इसको इस एनर्जी लेवल को क्रॉस करना है, तो कैटलिस्ट क्या करता है, इसका नया, इसको नया रास्ता देता है और वो कहता है कि देखो अब तुम इधर से चले जाओ, बस इतनी सी एनर्जी को क्रॉस कर दो और तुम प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाओगे। तो एक्टिवेशन एनर्जी जो है उसको क्या कर देता है बच्चों, वो डिक्रीज कर देता है, थोड़ा लोअर लेवल पे ले आता है, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर्स हैं कि कैटलिस्ट थोड़ी सी अमाउंट में हमें रिएक्शन में चाहिए होता है और बाद में ऐसे का ऐसा रिकवर होकर रिएक्टेंट, अ, प्रोडक्ट बनने के बाद वो अलग हो जाता है, बाहर आ जाता है, बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करता।
उसके बाद स्पेसिफिक होता है नेचर में, ऐसा नहीं तुम किसी भी कैटलिस्ट को किसी भी रिएक्शन में डाल दोगे। एक रिएक्शन के लिए एक स्पेसिफिक कैटलिस्ट होता है, वो उसी रिएक्शन में जाके काम करेगा और किसी में जाके हर जगह जाके वो कैटलिस्ट का काम नहीं करेगा, ठीक है। तो उसका जो काम होता है वो काफ़ी स्पेसिफिक रहता है। एक रिएक्शन में एक चीज़ कैटलिस्ट की तरह काम करती है और दूसरी रिएक्शन में वो कैटलिस्ट की तरह काम नहीं करती है, तो उनका जो नेचर होता है वो हाईली स्पेसिफिक होता है। Does not change the delta H and delta E of the reaction. जो रिएक्शन हमारी हो रही है उसके डेल्टा एच या डेल्टा ई की जो वैल्यू है उसमें कोई चेंज वो नहीं करता है, ठीक है। इक्विलिब्रियम की पोजीशन को भी डिस्टर्ब नहीं करता है, डेल्टा जी रिएक्शन जो है उसका वो भी चेंज नहीं करता है, मतलब ओवरऑल रिएक्शन जो है उसमें कोई चेंज नहीं करता, बस अपना काम करता है और वापस एज इट इज़ रिकवर होकर आ जाता है। तो नेक्स्ट अब हम मूव करते हैं इस टॉपिक पर, क्या है जो कि एरिहेनियस इक्वेशन। इसमें हमें क्या देखना है बच्चों, हमने इक्वेशन याद रखनी है। एरिहेनियस ने अपनी जो इक्वेशन दी उसमें उन्होंने रिलेट किया किसको, रेट कांस्टेंट को विद टेम्परेचर, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें यही पॉइंट याद रखना है। क्या पॉइंट याद रखना है कि यहाँ पे जो एरिहेनियस इक्वेशन है हमारी, ये रिलेट करती है, किसको रिलेट करती है, रेट कांस्टेंट के को, जो हमारा रेट कांस्टेंट है के, इसको रिलेट करती है विद टेम्परेचर। टेम्परेचर के साथ रेट कांस्टेंट का ये हमें रिलेशन प्रोवाइड करती है एरिहेनियस इक्वेशन। इक्वेशन हमारी क्या है, K is equals to A E raise to power minus E A upon R T, ठीक है। क्या है हमारी equation, K is equals to A E raise to power minus E A upon R T, ये हमारी इक्वेशन है। यहाँ पर जो हमारा K है बच्चों वो क्या है, रेट कांस्टेंट है। A जो है वो हमारा क्या है, एरिहेनियस फैक्टर है। जैसे कि हम अभी रिसेंट पढ़ के आए हैं ना, जो हमने पूरा देखा था कि कोलिजन जब होगा तो इन सब फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पर देखो जो रेट ऑफ रिएक्शन है कहीं ना कहीं, तो ये जेड ए बी वगैरह ये सब आ गया था, है ना। तो ऐसे ही यहाँ पर जो है हमारा क्या है, इन्होंने जो रिलेशन दिया है उसमें भी उन्होंने रिलेट किया है रेट कांस्टेंट को। तो ये किसके यहाँ पे इक्वल है, A E raise to power minus E A upon R T. जो यहाँ पर टी है वो टेम्परेचर है, आर जो है वो हमारा क्या है, जो हमारा कांस्टेंट है 8.314, इसकी हमें वैल्यू लेनी है अगर हम जूल की यहाँ पर बात करेंगे उस टर्म में, ठीक है। जो गैस कांस्टेंट है हमारा हमेशा फिक्स रहता है उसकी वैल्यू। अब उसके बाद है नेक्स्ट यहाँ पर प्रेशर, जिसकी हमें यहाँ पर प्रेशर की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हमें क्या ले लेनी है, एटमॉस्फेयर के टर्म्स में ले लेनी है, जो कि हमारी क्या हो जाएगी 0.0821 एटमॉस्फेयर पर केल्विन पर मोल, ठीक है। उस टाइम पे हमारी बस ये वैल्यूज जो है हमें चेंज कर देनी है, जो हम आर कांस्टेंट की वैल्यू ले रहे हैं वो। उसके बाद ए और ई ए जो है इनको इकट्ठा हम कलेक्टिवली क्या बोल सकते हैं, हम इनको जो हमारे हैं एरिहेनियस पैरामीटर बोल सकते हैं। अगर हम ए की बात करें तो एरिहेनियस फैक्टर है, ई ए की बात करें तो एक्टिवेशन एनर्जी है, दोनों को इकट्ठा हम क्या बोल सकते हैं, एरिहेनियस फैक्टर बोल सकते हैं, पैरामीटर्स बोल सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद देखो बच्चों, ये जो इक्वेशन उन्होंने दी K is equals to A e raise to power minus E A upon R T, इस इक्वेशन को डायरेक्टली हमें याद रखना है, बट हाँ इस इक्वेशन को हमें और ज़्यादा क्या है एलोंगेट किया है हमने, थोड़ा इसको सोल्व किया है, वो इक्वेशन भी हमें इसके साथ साथ याद रखनी पड़ेगी, ठीक है। हम क्या कर देते हैं, अगर ये जो हमारी इक्वेशन है जिसको मैं फर्स्ट नेम दे रही हूँ, इस इक्वेशन को मैं क्या कर देती हूँ, दोनों तरफ क्या लेती हूँ, लॉग ले लेती हूँ, ठीक है। दोनों तरफ क्या लेती हूँ मैं इस इक्वेशन के, ये जो इक्वेशन मैंने ली है इसके मैं क्या करूँगी, log on both side, <clears throat> log on both side, दोनों तरफ मुझे क्या करना है, लॉग ले लेना है। अब जैसे ही मैं लॉग लेती हूँ तो जो इक्वेशन है वो क्या बन जाएगी, जो इक्वेशन है वो हमारी बन जाएगी log K is equals to log A। क्यों हो गया log a, क्योंकि a इंटू बी दो टर्म्स हैं हमारी, तो यहाँ से तो ये क्या हो जाएगा भाई, log a प्लस में log b, ये वाली टर्म। अब तुम्हें पता है, अगर मैं यहाँ पे लिखती हूँ इसको ध्यान से क्या कि k is equals to A e raise to power minus E A upon R T होता है, और यहाँ पर मैंने लिखा log k, log k is equals to log A minus log e raise to power minus E A upon R T, ठीक है। तो यहाँ से जो log और एक्सपोनेंशियल है वो क्या हो जाएंगे, एक दूसरे से कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारी इक्वेशन जो है वो क्या हो जाएगी, log k is equals to log A। अब साथ में देखेंगे, जब पहले हमने क्या है नेचुरल log लेना है और जब हम उसको कन्वर्ट करेंगे बेस टेन वाले log में तो वो 2.303 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जो यहाँ पे जाके डिवाइड में चला जाएगा। तो ओवरऑल हमारी जो इक्वेशन है वो यहाँ से क्या बन के निकली, हमारी इक्वेशन जो है वो यहाँ से ये रिलेट करते हैं हम, यहाँ पे ये इक्वेशन बन गई log k is equals to log A minus E A upon 2.303 R T, ठीक है। अब हम कंडीशन क्या करते हैं कि जब टेम्परेचर में चेंज होगा तो ये वैल्यू, ये जो इक्वेशन है उसमें भी चेंज आएगा। तो हम मानते हैं पहले कि टेम्परेचर जब हमारा टी वन था तो उस टाइम पर ये ग्रोफ ग्राफ जो है ना वो हम इजीली ड्रॉ कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी। इसको हम क्या मानेंगे, log k है और दूसरा हमारा log a है और दूसरी तीसरी टर्म हमारी ये है E A upon two point three naught three R T. तो इसको हमें रिलेट करना है बच्चों सिंपल वही इक्वेशन से। ये हमारी y वाली टर्म है, ये हमारी कांस्टेंट वाली टर्म है और ये हमारा m इंटू एक्स वाली टर्म है, ठीक है। तो y is equals to M x plus C जो हमारी लाइन इक्वेशन होती है उसी से हम इसको रिलेट करेंगे और फिर इसको हम प्लॉट करेंगे तो हमें इस तरीके का कर्व मिलेगा। स्लोप हमारी नेगेटिव आएगी क्योंकि ये माइनस साइन है ना, तो स्लोप हमारी नेगेटिव आएगी तो जो हमारा लाइन है वो अपवर्ड से डाउनवर्ड की तरफ जा रही होगी, ठीक है, ये हमें ध्यान देना है। तो ये इस तरीके का कर्व हमें मिल जाएगा। नेक्स्ट देखो कि मैंने माना कि अगर टेम्परेचर जो है वो क्या था, टी वन था, जो टेम्परेचर है वो स्टार्टिंग में क्या है, जब कोई रिएक्शन हो रही है तो वो टी वन टेम्परेचर पे हो रही है, तो मैं के वन की फॉर्म में इस पूरी इक्वेशन को लिख देती हूँ। Log K one is equals to log A, log A तो कांस्टेंट ही है ना, तो log K one is equals to log A minus E A upon two point three naught three R T one. ऐसे ही जो लॉग के टू है वो क्या हो जाएगा, log A minus E A upon two point three naught three R T two, ठीक है। दो इक्वेशंस हमारी बन गई। यहाँ से अगर मैं क्या करती हूँ, log K two upon K one बना लिया मैंने। मैंने क्या कर दिया कि इस इक्वेशन को मान लिया मैंने, अ, सेकेंड इक्वेशन, इसको थर्ड इक्वेशन। तो मैंने क्या किया है, सिंपली जो थर्ड इक्वेशन है ना उसमें से सेकेंड को सब्ट्रैक्ट किया है। तो log K two minus log K one को मैं कैसे लिखूंगी, log K two upon K one, जो log की आइडेंटिटी होती है उसी का तो यूज़ मैंने किया है। ऐसे ही इन दोनों से को जब मैं ऐड करूँ, सब्ट्रैक्ट करूँगी तो log ए से log ए कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, अपोजिट साइंस होके। और यहाँ से ये अपॉन two point three naught three इन दोनों टर्म्स में से कॉमन आ जाएगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, one upon T one minus one upon T two. तो ये हमारी क्या है, जब कोई रिएक्शन है वो एक टेम्परेचर पे हो रही है, फिर टेम्परेचर को हमने चेंज किया, फिर सेकंड टेम्परेचर पे हम चले गए। तो जब हम ये वाली इक्वेशन जो है उसको यूज़ कर सकते हैं to calculate activation energy of the reaction और whatever the conditions are given in the in our question, ठीक है। तो ये हमारे क्या हो गया, एरिहेनियस का कॉन्सेप्ट है। सिंपल सी बातें हमें याद रखनी है चार। क्या बातें हैं कि भाई ये हमारी इक्वेशन होती है जो एरिहेनियस ने अपनी इक्वेशन डिराइव की थी, कैसे इक्वेशन ये आई कैसे नहीं, उस चीज़ से हमें यहाँ पे कोई मतलब नहीं है। सिंपली हमें पता होना चाहिए कि ये एरिहेनियस की इक्वेशन थी अपनी, ठीक है। अब यहाँ पर क्या चीज़, क्या रि-, क्या जो सिंबल है वो उसका रिप्रेजेंटेशन क्या है, उसका मीनिंग क्या है, वो हमें समझना है। तो के का मतलब रेट कांस्टेंट है, ए का मतलब एरिहेनियस फैक्टर है, और ये सब चीज़ें हमें देख लेना है, ठीक है। अब उसके बाद जब हम इस इक्वेशन को थोड़ा सा ना और सोल्व करते हैं तो हमें समझ में आता है कि भाई सॉल्यूशन जब इसका करेंगे तो लोग न, पहले नेचुरल लॉग ले लो दोनों तरफ, फिर नेचुरल लॉग को लॉग की फॉर्म में कन्वर्ट करो, फिर उसके बाद हमारी ओवरऑल ये इक्वेशन बन के निकल के आ जाएगी। ग्राफ हम प्लॉट कर सकते हैं इस तरीके से। फिर हमने टेम्परेचर के हिसाब से देखा है कि भाई टेम्परेचर अगर हमारा टी वन है और बाद में जब टेम्परेचर टी टू हो गया तो यहाँ पर जो हमारी इक्वेशंस हैं उनको हम इस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। कोई रिएक्शन अगर टू डिफरेंट टेम्परेचर्स पर हो रही है तो हम इस तरीके का इस रिलेशन को थोड़ा मॉडिफाई भी कर सकते हैं और एक्टिवेशन एनर्जी वगैरह उस रिएक्शन के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। सो ये थी हमारी एरिहेनियस इक्वेशन और यहाँ से हमारे सारा थ्योरी का जो पोर्शन है वो ऑलमोस्ट हमने कवर कर लिया है, ठीक है, पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन। देखो हमने इस चैप्टर में क्या किया है, फर्स्ट पोर्शन में हमने रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में सीखा है, रेट ऑफ रिएक्शन क्या होती है, उसको कैसे हमें लिखना है, रिप्रेजेंट करना है।
और जो हमारा रेट ऑफ अपीयरेंस है, रेट ऑफ डिसअपियरेंस है, एवरेज रेट, इंस्टेंटेनियस रेट, ये सब क्या होते हैं वो हमने पढ़ा फर्स्ट पोर्शन में। फिर हम आए सेकेंड पोर्शन पर। सेकेंड पोर्शन पर हमने क्या पढ़ा है, सेकेंड पोर्शन पर हमें हमने पढ़ा है जो ये बेसिक बेसिक बातें हैं, लाइक जो हमारी first order reaction, zero order reaction, इनकी रिप्रेजेंटेशन मुझे कैसे करनी है, क्या इक्वेशंस इनके लिए यूज़ करनी होती है। तो जीरो और फर्स्ट ऑर्डर को हमें बिल्कुल ध्यान से पढ़ लेना है। और सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन जो है ना हमारी, उसको हम बेसिकली थोड़ा देखते भी चलेंगे कि इक्वेशंस डायरेक्टली भी याद रख लेंगे तो चल जाएगा, बट जीरो और फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या है, हमें समझ में अच्छी समझ होनी चाहिए कि कैसे इक्वेशंस हमें डिराइव करनी है, ठीक है। फिर उसके बाद हमने देखे देखा जो तो, ये सब बातें भी देखी कि भाई क्या क्या फैक्टर्स हैं जो हमारी रेट ऑफ रिएक्शन को इफेक्ट कर रहे हैं, है ना। और कॉम्प्लेक्स रिएक्शन क्या होती है, मॉलिक्यूलरिटी क्या है, ऑर्डर क्या है, फ्रैक्शनल ऑर्डर भी हो सकता है। ये सब बेसिक बेसिक सारे पॉइंट्स हम कवर करते हुए आए। और जो भी इक्वेशंस हमने पढ़ी ना, उनको हमने ग्राफिकली भी समझा कि ग्राफ की फॉर्म में किसी भी इक्वेशन को, चाहे वो जीरो ऑर्डर की हो चाहे वो फर्स्ट ऑर्डर की हो, उनको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। फिर लास्ट पोर्शन में आके हमने क्या किया, हमने कोलिजन थ्योरी के बारे में और लास्ट में अब ये जाके एरहेनियस इक्वेशन के बारे में पढ़ा है। कोलिजन थ्योरी में वही सब बातें कि ओरिएंटेशन मैटर करता है, कोलिजन फ्रीक्वेंसी मैटर करती है, फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स कितना उस एक्टिवेशन एनर्जी के बैरियर को क्रॉस कर पा रहे हैं, वो फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने क्या हैं वो भी मैटर करता है, ठीक है। तो ये सब हमने पढ़े। फिर उसके बाद लास्ट में हम कहाँ पर आए, एरिहेनियस थ्योरी के बारे में हमने पढ़ा। एरिहेनियस थ्योरी के इक्वेशंस हमें याद रखनी है, जो जो बातें उन्होंने एक दो बताई हैं वो याद रखनी है। सिंपल सी थ्योरी है, छोटे छोटे पॉइंट्स हैं हमारे, ठीक है। उसके बाद हम लास्ट अब आ जाते हैं, कुछ पॉइंट्स, कुछ न्यूमेरिकल्स डिस्कस कर लेते हैं, जिससे कि हमें ये थोड़ा आइडिया हो जाए कि जब हम क्वेश्चंस करेंगे ना तो जो भी कॉन्सेप्ट्स हमने पढ़े हैं उनको अप्लाई कैसे करना है, राइट। क्योंकि जब हम फिजिकल chemistry टॉपिक हमारा पढ़ रहे हैं तो फिर वहाँ पे ये है न्यूमेरिकल की में अच्छा सा समझ होना ज़रूरी है। तो न्यूमेरिकल्स में हमें कैसे अप्रोच करना है तो कुछ क्वेश्चंस की हेल्प से हम समझ लेते हैं, फिर उसके बाद आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो, है ना, जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा। तो जैसे फर्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन हमने यहाँ लिया है, क्वेश्चन क्या है हमारा, इक्वेशन हमें गिवन है four N S three plus five O two will give four N O plus six H two O. ये इक्वेशन हमें यहाँ पर प्रोवाइडेड है क्वेश्चन में। पूछा गया है rate of formation of NO क्या गिवन है ये, अच्छा rate of formation of NO हमें गिवन है, ठीक है। और पूछा गया है rate of disappearance, R O D मैं किसको लिख रही हूँ यहाँ पे, rate of disappearance of ammonia पूछा है and rate of formation of H two O हमसे यहाँ पर पूछा गया है क्वेश्चन में, ठीक है।
तो जब मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पर देखती हूँ तो सबसे पहले बच्चों रेट ऑफ रिएक्शन मैं लिख लेती हूँ, जो मेरी गिवन रिएक्शन है ना उसके लिए। तो रेट ऑफ रिएक्शन कैसे लिखते हैं बच्चों, जो रिएक्टेंट्स हैं ना उनके सामने हमें माइनस साइन लगाना है, कोफिशिएंट को इधर नीचे लिखना होता है और change in concentration of reactant divide by change in time. तो ये हमने लिख दिया अमोनिया के लिए। ऐसे ही ऑक्सीजन के लिए कैसे लिखूंगी बच्चों, ऑक्सीजन के लिए भी सेम कोफिशिएंट को माइनस वन अपॉन करके नीचे लिखना है। तो ये क्या हो जाएगा, minus one upon five D change in concentration of O two divide by change in time, ठीक है। ऐसे ही फिर मैं प्रोडक्ट के लिए जब लिखूंगी तो साइन हमारा कैसा आएगा बच्चों, पॉजिटिव आएगा, है ना। यहाँ पर क्या लिखूंगी, one upon four D N O, मतलब change in concentration of N O with respect to time and one upon six D H two O upon में क्या हो जाएगा यहाँ पर डी टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, रेट ऑफ रिएक्शन हो गया इस रिएक्शन के लिए, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, मुझे मिला क्या हुआ है, rate of formation of NO मुझे गिवन है। Rate of formation of NO का मतलब मैंने बताया बच्चों, यहाँ पे एनओ हमारा प्रोडक्ट है, तो rate of formation of NO का मतलब है कि मुझे सिर्फ D N O upon D T की बात करनी है, कोफिशिएंट को हटा के बात करनी होती है। जब भी मुझे रेट ऑफ फॉर्मेशन या रेट ऑफ डिसअपियरेंस दिया होता है या रेट ऑफ अपीयरेंस दिया होता है तो मैं वहाँ पर क्या है, जो भी हमारे कोफिशिएंट है उनको इंक्लूड नहीं करती हूँ और जो साइन है ना उसको इंक्लूड करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एनओ के साथ साइन तो पॉजिटिव ही है और कोफिशिएंट को मुझे इन्वॉल्व नहीं करना होता जब rate of formation, rate of appearance, disappearance की बात होती है, ठीक है। तो यहाँ पर rate of, up formation of NO मुझे गिवन है, मतलब D N O upon D T मुझे गिवन है कितना, three point six into ten raise to power minus three, ये वैल्यू मुझे यहाँ पर गिवन है। पूछा गया है rate of disappearance of ammonia, तो rate of disappearance of ammonia का मतलब क्या होगा बच्चों, यहाँ पे minus D N H three upon D T की वैल्यू मुझसे पूछी गई है, ठीक है। कोफिशिएंट को हटा देना है ना, तो मुझे यहाँ पे minus D N H three upon D T की वैल्यू पूछी हुई है क्वेश्चन में। तो मैं क्या करती हूँ, ये वाली जो क्वांटिटी है ना बच्चों और ये वाली क्वांटिटी जो है इनको मैं इक्वल रख सकती हूँ बिल्कुल, और मुझे यहाँ पर D N O upon D T की वैल्यू पता है तो मैं यहाँ से minus D N H three upon D T की वैल्यू क्या कैलकुलेट नहीं कर सकती हूँ, डेफिनेटली कर सकती हूँ ना। तो मैं यहाँ पर इनको इक्वल रख दूंगी, यहाँ पे कैसे लिखूंगी, minus one upon four D N H three upon D T divide by sorry is equals to One upon four D N O upon D T. ये सब मैंने लिखा यहाँ से। अब यहाँ से बच्चों वन अपॉन फोर से तो वन अपॉन फोर मैंने कैंसिल कर दिया और ये वैल्यू तो मुझे कैलकुलेट करनी है ना, rate of disappearance of ammonia, ये किसके इक्वल हो जाएगा, D N O upon D T की वैल्यू के इक्वल हो जाएगा, जो कि मुझे क्वेश्चन में क्या गिवन है, three point six into ten raise to power minus three given है। ठीक है, तो ये मेरा क्या आ गया कैलकुलेट होकर, rate of disappearance of ammonia calculate होकर आ गया है। अब उसके बाद मुझे सेकेंड पार्ट जो गिवन है उसमें कैलकुलेट क्या करना है, rate of formation of H two O करना है। Rate of formation of H two O कहाँ से निकालूँगी मैं, यहाँ से कैलकुलेट कर पाऊँगी। तो rate of formation of H two O का मतलब है बच्चों यहाँ पे पूछा हुआ है हमसे D H two O upon D T की वैल्यू के बारे में पूछा हुआ है। ठीक है, तो मैं इसको कैसे लिखूंगी, तो मैं इसको यहाँ पे क्या, इस इक्वेशन को और जो हमारी ये वाली इक्वेशन है इसको इक्वल करके रख सकती हूँ। तो यहाँ पे रखूँगी तो क्या लिखूंगी, one upon four D N O upon D T is equals to one upon six D H two O upon D T. तो मैंने इक्वेशंस जो है इक्वेट करनी थी वो मैंने कर ली है। अब मुझे क्या करना है बच्चों, सिंपली ये वैल्यू मुझे कैलकुलेट करनी है और ये वैल्यू मुझे गिवन है। तो ये कितनी गिवन है बताओ, three point six into ten raise to power minus three. तो ये वैल्यू मुझे गिवन है, तो क्या मैं ये वैल्यू कैलकुलेट नहीं कर सकती हूँ? बिल्कुल कर सकती हूँ, है ना। तो यहाँ से मैं ये वैल्यू कैलकुलेट कर लूँगी, कितना हो जाएगा, D H two O upon D T will be equal to six upon four into three point six multiply by ten raise to power minus three. ठीक है, तो यहाँ से मैंने कैलकुलेट कर लिया है। इजीली हमारा इस तरीके के क्वेश्चंस जो होते हैं जहाँ पर हमसे rate of reaction, rate of disappearance, rate of appearance, इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो हम उनको इजीली अप्रोच कर पाएंगे। बस हमें उस इक्वेशन के लिए, सॉरी जो गिवन रिएक्शन है उसके लिए हमें ये जो रेट ऑफ रिएक्शन वाली इक्वेशन है वो लिखनी आनी चाहिए। ठीक है, चलो moving to the next question जो कि है हमारे पास, prove that time required for 75% completion of a first order reaction is nearly double of its half value. कि जो हमारा 75% रिएक्शन कंप्लीट होने में टाइम लगेगा वो हाफ होता है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की बात हो रही है, is nearly half of its half life. ठीक है, तो सबसे पहले जब फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की बात हो रही है तो हमें इक्वेशंस लर्न होनी चाहिए बाय हार्ट बिल्कुल अच्छे से, कि हम कोई उसमें कह नहीं सकते कि हमें बिल्कुल ऐसे टिप्स पे पता होना चाहिए कि ये इक्वेशन ये होती है। ठीक है, तो हमारी जब फर्स्ट ऑर्डर की बात करते हैं बच्चों तो वहाँ पर हमारी इक्वेशन क्या होती है, तो वहाँ पे हमारी जो इक्वेशन होती है वो कुछ इस तरीके से हो रही हो, अ, लिखते हैं हम लोग क्या, K is equals to two point three naught three upon T log R naught upon R, ठीक है। यहाँ पे जो are not है वो बच्चों क्या रिप्रेजेंट करता है, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन को रिप्रेजेंट करता है। और जो ये आर होता है ना वो हमारा रिप्रेजेंट कर रहा होता है किसको, रिमेनिंग कॉन्सेंट्रेशन को, ठीक है। जो रिमेनिंग हमारा बचा हुआ रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन है ना उसकी बात हो रही होती है, इस आर जो है वो उसको बता रहा होता है, ठीक है। तो ये बात हमें यहाँ पर समझनी है। तो ये हमारी इक्वेशन यहाँ पर बन गई K is equals to two point three naught three divide by T log R naught upon R, ठीक है। ये इक्वेशन है हमारे पास। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, ये बोला गया है time required for 75% completion, मतलब 75% रिएक्शन जो है वो हमारी क्या हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। तो यहाँ पे हमें टाइम कैलकुलेट करना है ना, तो क्या करती हूँ मैं यहाँ टाइम को तो इधर ले जाती हूँ और के को इधर ले आती हूँ, क्योंकि टाइम की बात हो रही है ना। तो टी को इधर लिख देती हूँ, के को इधर लिख देती हूँ, कुछ से कुछ फर्क तो पड़ेगा नहीं, है ना। तो 75% रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है बच्चों। इस बात का मतलब ये है कि रिएक्टेंट हमारा स्टार्टिंग में हम 100% मान के चलेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग में तो जो होता है रिएक्टेंट होता है, प्रोडक्ट तो बना ही नहीं है, है ना। तो रिएक्टेंट जो है वो 100% है। अब कह रहा है 75% रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है, मतलब रिएक्टेंट जो है वो 75% कंज्यूम हो चुका है। तो रिमेनिंग रिएक्टेंट हमारा कितना है बच्चों, 75 अगर ख़त्म हो चुका है तो रिमेनिंग जो है हमारा वो कितना है, 25% अभी हमारा बचा हुआ है। तो ये हमें आर की वैल्यू यहाँ पर 25 पुट करनी है, ना कि 75, ये जरूर ध्यान रख लेना है, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पे रिलेशन निकालना स्टार्ट करते हैं। तो क्या हो जाएगा, T is equals to two point three naught three divide by K log R naught हमारा कितना है बच्चों, 100% है, और आर हमारा कितना है, 25, ठीक है। आप इसको सोल्व कर देंगे तो 25 फोर जा हो जाएगा, है ना। और यहाँ से फिर क्या हो जाएगा, two point three naught three divide by K log two raise to power two, ठीक है। लिख सकती हूँ ना 4 को ऐसे मैं। अब क्या लिखूंगी, two point three naught three divide by K two, आगे ले आई मैं पावर को, लॉग के रूल्स हमें पता होने चाहिए इतने तो अब, ठीक है। लॉग 2 जो है उसकी वैल्यू क्या होती है, point three zero one zero, तो two point three naught three multiply by two multiply by three point three zero one zero, और यहाँ से हमारा क्या हो गया, डिवाइड बाय के। जब हम इस सबको मल्टीप्लाई करके सोल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा पॉइंट ये टू।
हमें अलग से रखना है, ठीक है? टू हमें अलग से रखना है, सिर्फ किसको मल्टीप्लाई कर रही हूँ मैं, point three zero one zero और two point three zero three को, तो ये आएगा पॉइंट सिक्स नाइन थ्री के अराउंड डिवाइड बाय के। अब हमें ये पता है, हम पढ़ के आए हैं, क्या पढ़ के आए हैं अभी, आ, थोड़ी देर पहले ही हमने टी हाफ निकाला था ना फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, तो कितना आया था, point six nine three upon K आया था, ठीक है ना। और यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, सेवेंटी फाइव, ये जो टी हमारा चल रहा है ये कौन सा है, सेवेंटी फाइव परसेंट वाला टाइम चल रहा है, ठीक है। सेवेंटी फाइव परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है, वो वाला टी हम यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं। और टी हाफ हमने निकाला था, या फिर इसको क्या बोल सकती हूँ, टी फिफ्टी परसेंट बोल सकती हूँ। तो ये हमारी वैल्यू हमारी क्या आती है, six point six nine three upon K। अभी मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला बताया भी था आपको। तो यहाँ से मैं क्या कह सकती हूँ कि point six nine three upon K जो है उसकी जगह टी फिफ्टी परसेंट लिख दूँ, तो ये क्या बन जाएगा relation, T seventy five percent will be equal to two into T fifty percent. तो ये मेरा यहाँ पे क्या है, T seventy five percent and T fifty percent के अंदर क्या रिलेट, रिलेशन जो है वो निकल के आ गया है, ठीक है। तो ये बात मुझे यहाँ पर समझ कर चलनी है अच्छे से। अच्छा, अब मैं यहाँ पर कोई भी मूव करते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया है, prove that time required for 99.9% completion of a first order reaction is nearly 10 times of its T half of 99.9% completion, ठीक है। मतलब वही फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन की बात हो रही है यहाँ पे, तो मैं क्या इक्वेशन लिखूंगी यहाँ पर, टाइम के लिए मुझे बात करनी है, कंपेयर, कंपैरिजन करना है, तो मैं लिखती हूँ T is equals to two point three naught three divide by K log R naught upon R। तो बच्चों मुझे पता है are not तो मेरा हंड्रेड परसेंट है रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन स्टार्टिंग में, और जो आर है वो मेरा कितना है, जब मैं यहाँ पे बोल रही हूँ कि नाइन्टी नाइन परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो चुकी है तो अब बची कितनी है, सिर्फ ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट बची हुई है, ठीक है। तो इसको जब मैं सोल्व करती हूँ तो मुझे यहाँ पे क्या दिखता है, two point three naught three divide by K log R naught जो कि हंड्रेड है और आर की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट वन है। तो यहाँ से बच्चों मेरा रिलेशन आगे आता है क्या, two point three naught three divide by K log thousand, ठीक है। ये क्या हो गया भाई, ज़ीरो पॉइंट वन को ऊपर ले गए ना हम, ये टेन में कन्वर्ट हो गया। अब यहाँ पे two point three naught three divide by K thousand को मैं क्या लिख सकती हूँ, थ्री लॉग टेन लिख सकती हूँ। लॉग टेन मेरा क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो यहाँ से बच्चों मैं क्या लिखूंगी आगे, two point three naught three divide by K into three, ठीक है। ये जो वैल्यू है ना, इसको हम ऑब्जर्व करें अगर, तो ये टेन टाइम्स ही होती है किसके? 0.693 डिवाइड बाय के के। इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं तो यही टर्म हमारी ऑलमोस्ट आ जाएगी जब इन दोनों को मैं मल्टीप्लाई करूँगी तो, ठीक है। तो यहाँ से मैंने प्रूव क्या कर दिया कि जब 99.9% रिएक्शन के कंप्लीशन की बात करती हूँ तो वो ऑलमोस्ट हमारा कितना है, 10 टाइम्स होता है जो टी हाफ हम कैलकुलेट करते हैं ना उसके, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम, हमें यहाँ पर क्या गिवन है क्वेश्चन में, A first order reaction take 30 minutes for 75% decomposition, calculate T half, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे टी हाफ कैलकुलेट करना है बच्चों, तो टी हाफ का फॉर्मूला होता है 0.693 डिवाइड बाय के, बट मुझे यहाँ पर के की वैल्यू तो चाहिए ना, के जब मेरे पास होगा तभी तो इस फॉर्मूला में पुट करूँगी। तो यहाँ पे इक्वेशन लगाऊँगी जो मुझे फर्स्ट ऑर्डर की दूसरी इक्वेशन पता है क्या है, K is equals to two point three naught three divide by T log R naught upon में आर, ठीक है, ये मेरी इक्वेशन है। तो यहाँ पर मैं क्या लिखती हूँ आगे, यहाँ पर मैं देखती हूँ कि जो भी मेरी इक्वेशन है यहाँ, ठीक है, इसमें are not की वैल्यू रखनी है मुझे, आर की वैल्यू रखनी है, तो ये चीज़ मुझे साथ में समझते हुए चलना है, ठीक है। Are not की वैल्यू मैं यहाँ पे क्या पुट करूँगी, 75% रिएक्शन अगर डिकम्पोज हो चुकी है तो मतलब 100% रही होगी स्टार्टिंग में तो, और 75% डिकम्पोज हो गई तो मतलब अभी कितना बचा होगा, सिर्फ 25% हमारा रिएक्टेंट जो है वो रिमेन्ड है, बचा हुआ है, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ जब मैं पुट कर दूँगी तो मुझ-, मेरी यहाँ से क्या वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी, 30 मिनट, टी की वैल्यू भी मेरे पास गिवन है ना, ठीक है, टी की वैल्यू मेरी कितनी गिवन है, 30, ओहो, टी की वैल्यू कितनी है, 30 मिनट है। तो सब वैल्यूज़ पुट करके मैं क्या करूँगी, के की वैल्यू निकाल दूँगी, और जैसे ही मेरी के की वैल्यू आ जाती है तो मैं उसको कहाँ पुट कर दूँगी बच्चों, इस वा-, इस वाली इक्वेशन में, जिससे कि मेरा जो टी हाफ है वो कैलकुलेट हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अब हम इजीली आगे सोल्व कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। लॉग 4 भी सोल्व हो जाएगा, 2 की पावर 2 लिख दो लॉग 4 को, और फिर 2 जो पावर में हमने लिखा उसको आगे ले आओ तो 2 लॉग 2 हो जाएगा, लॉग 2 क्या होता है, 0.3010, ठीक है। तो हम इसको आगे कंटिन्यू सॉल्व कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत हमें नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब मूव करते हैं नेक्स्ट, हमें एक एक्सपेरिमेंट के का जो डेटा है वो गिवन है। यहाँ पर क्या दे रखा है कि भाई 4 एक्सपेरिमेंट्स किए गए, यहाँ पर ए की कॉन्सेंट्रेशन, बी की कॉन्सेंट्रेशन और इनिशियल रेट की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ मैं क्या देखती हूँ, मुझे यहाँ पर कैलकुलेट क्या करना है, मुझे यहाँ पर कैलकुलेट करना है, चलो इसमें लिखा नहीं, मैं बता देती हूँ, यहाँ पे मुझे कैलकुलेट करना है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कि जो ये हमारी रिएक्शन है ना इसका ऑर्डर क्या आने वाला है। तो मैं क्या देखती हूँ बच्चों, मुझे पता है ये इक्वेशन जो है हमारी वो कुछ इस तरीके से रही है, A plus B will give product, ठीक है, ए प्लस बी मिलके क्या देते हैं, प्रोडक्ट देते हैं। तो जब मैं रेट इसके लिए लिखूंगी तो क्या लिखूंगी, रेट कांस्टेंट इनटू ए की पावर में कुछ टर्म आएगी और बी की पावर में कुछ टर्म आने वाली है, ठीक है। तो जो ऐसे क्वेश्चंस हमारे होते हैं ना उनको हम जस्ट जो देख के क्वेश्चंस को ही अप्रोच कर सकते हैं कि यहाँ पे हम ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन कैसे निकालें। तो बच्चों हम देखते हैं यहाँ पर डाटा को इस तरीके से कि यहाँ पर क्या है, 0.1 है कॉन्सेंट्रेशन, और यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं तो कोई इसमें चेंज नहीं आ रहा, ठीक है, तो इसको नहीं देखेंगे। यहाँ देखते हैं, यहाँ पे 0.3 है, इसकी कॉन्सेंट्रेशन यहाँ पर भी कितनी है, 0.3 है, मतलब जो ए की कॉन्सेंट्रेशन है उसमें कोई चेंज नहीं आ रहा है। मतलब जो भी हमारा रेट ऑफ रिएक्शन में चेंज आएगा वो किसकी वजह से आएगा, बी की कॉन्सेंट्रेशन में चेंज की वजह से आएगा, जब हम एक्सपेरिमेंट 2 से 3 की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या, क्या देखते हैं कि जो ए है उसकी कॉन्सेंट्रेशन में नो चेंज और बी की जो कॉन्सेंट्रेशन है ना बच्चों वो 0.2 से 0.4 हो गई। मतलब यहाँ से यहाँ जब आप आए तो जो रेट, जो कॉन्सेंट्रेशन है वो क्या हो गई, डबल हो गई है, ठीक है। और बी के लिए, ए के लिए यहाँ पे कोई चेंज नहीं आया। तो फिर यहाँ पे मैं क्या देखती हूँ कि यहाँ से यहाँ जब मैं मूव करती हूँ तो 72 और 288 में क्या रिलेशन है, जब 4 से मल्टीप्लाई करती हूँ, फोर टू जा एट और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, तो लगभग 4 टाइम्स है ये, ये जो वैल्यू है और ये जो वैल्यू है इनमें 4 टाइम्स में चेंज आ रहा है। मतलब 4 से जब मैं पहली वाली वैल्यू को मल्टीप्लाई करूंगी तब हमारी सेकंड वैल्यू बनेगी, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ पे देखो इसमें हमने क्या रखा कि जब मैं इधर से इधर मूव कर रही हूँ तो कोई चेंज नहीं आ रहा, यहाँ से यहाँ गई तो 2 टाइम्स, अ, इंक्रीज हुई है और जो स्पीड ऑफ रिएक्शन है वो 4 टाइम्स इंक्रीज हुई है, ठीक है। दैट मीन्स वोट कि जो बी है उसकी कॉन्सेंट्रेशन मैं डबल कर रही हूँ तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो 4 टाइम्स हो रहा है। इसका मतलब क्या कि जो मेरा y है वो कितना रहा होगा, वो जो है y वो 2 रहा होगा, क्योंकि जो B की बी की कॉन्सेंट्रेशन को जब मैं डबल कर रही हूँ तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो कितने टाइम्स होता जा रहा है, 4 टाइम्स। मतलब 2 की पावर 2 करेंगे तभी तो बाहर 4 आ पाएगा ना। तो इसका मतलब जब मैंने बी की कॉन्सेंट्रेशन को डबल किया तो rate of reaction 4 times increase हुआ। दैट मीन्स जो हमारा y है यहाँ पर क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा, ठीक है। फिर मैं x के लिए देखना चाहती हूँ अब क्या कुछ वैल्यू मुझे लेनी है, तो मुझे एक्स की वैल्यू जब निकालनी है तो ए के ए की कॉन्सेंट्रेशन में वेरिएशन देखना है और बी की कॉन्सेंट्रेशन को उस टाइम के लिए मुझे फिक्स कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ देखती हूँ कि बी जो है वो यहाँ फिक्स है और यहाँ फिक्स है, ठीक है, एक्सपेरिमेंट फर्स्ट एंड फोर्थ में। और जब मैं यहाँ से यहाँ आती हूँ तो जो कॉन्सेंट्रेशन है वो फोर टाइम्स इंक्रीज हो रही है, जीरो पॉइंट वन से जीरो पॉइंट फोर हो गई, मतलब फोर टाइम्स कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रही है, ठीक है। और जब मैं यहाँ से यहाँ आती हूँ तो सिक्स इंटू फोर करूँगी जब टू पॉइंट फोर जीरो, ये जो डिजिट है ये हमारी फोर टाइम्स है, इस इसको इसको फोर से मल्टीप्लाई करूँगी तब ये डिजिट आएगी, तो यहाँ पे भी मल्टीप्लाई बाय फोर करना पड़ रहा है। तो मतलब जितना मैं रेट इसको कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ा रही हूँ रेट ऑफ रिएक्शन भी उतने टाइम्स ही बढ़ रहा है ना, राइट। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या रही होगी बच्चों, वन रही होगी, क्योंकि ए की वैल्यू को अगर मैंने डबल किया तो ए की कॉन्सेंट्रेशन को डबल किया तो अगर इसकी पावर वन है तभी तो ये दो ही बाहर निकलेगा ना, तो मतलब रेट ऑफ रिएक्शन भी क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो यहाँ से मुझे क्या समझ में आया कि यहाँ पे x की वैल्यू मुझे वन लेनी है और y की वैल्यू मुझे टू लेनी है, और ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन क्या होता है, x plus y, that mean one plus two. तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन यहाँ पे मेरा क्या कैलकुलेट हो जाएगा बच्चों, थ्री कैलकुलेट हो जाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो एक्सपेरिमेंट डाटा वगैरह जो मैं पूरा गिवन होता है ना, वो हम इस तरीके से भी कैलकुलेट कर सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। चलो moving to the next one, for a particular reaction temperature coefficient is two, कि किसी रिएक्शन के लिए टेम्परेचर कोफिशिएंट की वैल्यू टू दे रखी है, हम पढ़ के आए हैं अभी टेम्परेचर कोफिशिएंट के बारे में। तो टेम्परेचर कोफिशिएंट टू है, इसका मतलब क्या कि 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाने पर रेट ऑफ रिएक्शन हमारा क्या है, ट्वाइस होता जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि 20 डिग्री सेल्सियस पे हमारी जो स्पीड ऑफ द रिएक्शन है वो x है, रेट ऑफ रिएक्शन क्या है, x है। तो, तो हमसे पूछा क्या हुआ है कि 80 डिग्री सेल्सियस पर रेट ऑफ रिएक्शन कितना हो जाएगा, ठीक है। 20 डिग्री सेल्सियस पर x है, 30 पे जैसे ही 10 डिग्री टेम्परेचर बढ़ाऊँगी तो रेट ऑफ रिएक्शन कितना हो जाएगा, टू एक्स। 40 डिग्री सेल्सियस पे रेट ऑफ रिएक्शन कितना हो जाएगा, इसका डबल हो जाएगा, मतलब फोर एक्स। 50 डिग्री सेल्सियस पे क्या होगा, इसका भी डबल हो जाएगा, that means what, eight x हो जाएगा। 60 डिग्री सेल्सियस पे सिक्सटीन एक्स हो जाएगा। 70 डिग्री सेल्सियस जब करूँगी टेम्परेचर को तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी टू एक्स हो जाएगा। और 80 डिग्री सेल्सियस पर जब आऊँगी तो कितना हो जाएगा, 32 का भी डबल हो जाएगा, that mean 64 times of x हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या, जब 20 से मैं 80 डिग्री सेल्सियस पर पहुँची हूँ तो जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो मेरा कितना, 64 टाइम्स हो चुका है, 64 टाइम्स ऑफ एक्स हो चुका है, ठीक है। तो इजी सा क्वेश्चन था बिल्कुल। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखते हैं, a first order reaction is 50% completed in 30 minute at 300 Kelvin and in 10 minutes at 320 Kelvin. Calculate the activation energy for the reaction. Activation energy हमने पढ़ी अभी, लास्ट जो हमारा टॉपिक था वो यही था, है ना। तो यहाँ पर दो टेम्परेचर्स की बात हो रही है बच्चों, एक तो 300 केल्विन और दूसरा जो टेम्परेचर हमें यहाँ पर गिवन है वो है 320 केल्विन। तो दोनों टेम्परेचर्स की यहाँ पे बात हो रही है, तो जो इक्वेशन हमारी रहेगी ना बच्चों वो कौन सी रहेगी, इक्वेशन हमें यूज़ करनी है यही वाली जो log K two upon K one वाली इक्वेशन थी, ठीक है। कौन सी वाली इक्वेशन, log K two upon K one वाली। तो जो लिख लेती हूँ मैं, log K two upon K one is equals to E A upon two point three nought three R one upon T one minus one upon T two. ये हमारी इक्वेशन थी यहाँ पर। अब मुझे क्या करना है, टेम्परेचर वन की वैल्यू गिवन है जो कि कितनी है 300 केल्विन, टी टू की वैल्यू कितनी गिवन है 320 केल्विन, ठीक है। आर जो है वो तो हमें हमारा लेना है 8.314, ठीक है। एक्टिवेशन एनर्जी जो है वो मुझे कैलकुलेट करनी है। के टू और के वन की वैल्यू अभी मुझे चाहिए, ठीक है। के टू और के वन की वैल्यू मुझे अभी चाहिए। तो देखो बच्चों ध्यान से यहाँ पर कि फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन है, तो यहाँ पर फर्स्ट ऑर्डर की रिएक्शन है 50% कंप्लीटेड, मतलब टी हाफ, 50% मतलब आधी रिएक्शन। तो यहाँ पर टी हाफ से रिलेटेड है, टी हाफ हमें कितना दे रखा है 30 मिनट एट 300 केल्विन, और टी हाफ हमें दे रखा है मतलब टी वन टेम्परेचर जिसको हमने माना है, और टी हाफ हमें दे रखा है 10 minute at T two temperature. तो मैं यहाँ पे टी हाफ अगर दे रखा है तो क्या मैं के टू और के वन नहीं निकाल सकती हूँ? बिल्कुल निकाल सकती हूँ। जो मेरी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन होती है उसके लिए जो के है वो क्या होता है 0.693 अपॉन में टी हाफ, यही तो रिलेशन हमने पढ़ा है। तो यहाँ से बच्चों जो मेरा के वन है वो क्या आ जाएगा 0.693, 0.693 डिवाइड बाय टी हाफ कितना है 30, और के टू की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी यहाँ से 0.693 अपॉन में टी टू की वैल्यू क्या है 10, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करती हूँ, मुझे वहाँ पर चाहिए के टू अपॉन के वन, तो के टू अपॉन के वन मुझे लिखना है तो यहीं पर डिवाइड कर लेती हूँ। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा 0.693 divide by 10 divide by 0.693 divide by 30, तो 30 ऊपर जाएगा, ठीक है, और ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो के टू अपॉन के वन की जो वैल्यू है वो मेरी क्या आ जाएगी 3 आ जाएगी। क्या आ जाएगी के टू अपॉन के वन की वैल्यू जो यहाँ पे रखूँगी मैं वो 3 आ जाएगी, ठीक है। तो ये सारी वैल्यूज़ को पुट करने के बाद मेरा क्या इक्वेशन यहाँ पे बनेगी, log three is equals to E A, जो कि मुझे कैलकुलेट करना है two point three nought three into eight point three one four, और यहाँ पर One upon three hundred minus one upon three twenty, ठीक है। इस इक्वेशन को हम सोल्व कर लेंगे तो यहाँ से हमारी activation energy for this reaction calculate होकर हमें मिल जाएगी, ठीक है। तो ये ये हमारा जो क्वेश्चन है यहाँ पे कंप्लीट हो गया है और इसी के साथ हमने क्वेश्चंस की अप्रोच भी देख ली कि किस तरीके से हम क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे। With in I think one hour के अराउंड हमने पूरा जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है ना वो इस चैप्टर का कंप्लीट कर लिया था। एंड ट्रस्ट मी वो हमारा इतना ही, इतने ही हमारा ये रहता है पूरा, जितने भी फॉर्मूला वगैरह है हमें ये यूज़ करने हैं और मल्टीपल नंबर ऑफ क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, जिससे कि जो हमारा you know अच्छे से होल्ड बन पाए जितने भी टॉपिक्स हैं ना उनके ऊपर। तो हमें जितने भी फॉर्मूलाज अब तक हमने पढ़े हैं ना वो सब अच्छे से सीख लेने हैं और उन सब बातों को ना अच्छे से समझ लेंगे तो ये हमारी चीज़ें जो हैं उतनी ही ईजी हमारे लिए हो जाएंगी, ठीक है। तो ये हमारा चैप्टर यहाँ पे हो गया है कंप्लीट। हमने कुछ क्वेश्चंस भी करके देखे ताकि हम अप्रोच कर पाएँ अपने जो क्वेश्चंस हैं उनके बारे में, ठीक है। तो ये हमने चैप्टर को ऑलमोस्ट क्या है सारे पॉइंट्स हमने कवर कर लिए हैं, ठीक है। चैप्टर हो चुका है कंप्लीट। अब हमारा काम क्या है, हमारा काम ये है कि हमें अब मल्टीपल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम जो है ना वो समराइज़ करने हैं, अच्छे से प्रैक्टिस करने हैं। और अब हम मिलेंगे फिर नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट जो हमारा One Shot होने वाला है होगा जिस भी चैप्टर का, उसमें हम क्ला-, उस क्लास में हम मिलेंगे। टिल then हमें, अ, क्वेश्चंस जो हैं उसको प्रैक्टिस करना है मल्टीपल टाइम्स, जितने भी क्वेश्चन हो चुके ना हो सकते हैं ना उतने क्वेश्चंस को हमें प्रैक्टिस करते रहना है। और बाकी जुड़े रहिए Rezang La Education के साथ। Good bye.
Check, check it.